देखिए, जब हम सोशलिज्म की बात करते हैं, मैंने आपको जब स्टार्टिंग में पढ़ाया था आइडियोलॉजी के बारे में, मैंने आपको बताया था जितने भी टर्म हैं जो I S M send करते हैं, सबके सब अगर देखा जाए तो आपके आइडियोलॉजी होते हैं। मैंने लिबरलिज्म के बारे में आपको पढ़ाया, लिबरलिज्म में हमने तीनों स्ट्रैंड कंप्लीट किए लिबरलिज्म के, क्लासिकल लिबरलिज्म, मॉडर्न लिबरलिज्म और नियो लिबरलिज्म। हमने इतना पढ़ा। जितने भी आइडियोलॉजी होते हैं वो एक ट्रायड को सपोर्ट करने की कोशिश करते हैं, तीन में से किसी एक को। मोस्टली अगर हम बात करें तो अगर हम लिबरलिज्म की बात कर रहे थे तो लिबरलिज्म इंडिविजुअल को सपोर्ट करता था। लिबरलिज्म के लिए लिबर्टी बहुत इंपॉर्टेंट थी। लिबरलिज्म लिबर्टी अर्थात स्वतंत्रता के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड था। वहीं दूसरी तरफ अगर हम सोशलिज्म की बात करें तो सोशलिज्म सोसाइटी को ज्यादा महत्व देता है, कहता है कि समाज सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, the society is most important and individual must work for the society, it is not the other way around. जो इंडिविजुअल है, इंडिविजुअल को सोसाइटी के लिए काम करना चाहिए। मेरा वॉइस आ रहा होगा, आप एक बार रिकनेक्ट कीजिए, ओके? आ, क्योंकि मेरा इंटरनेट का कनेक्शन ठीक है, हम एक बार फिर भी चेक कर लेते हैं अपने तरफ से। हेलो हेलो, हाँ मेरा मेरा परफेक्ट है मेरे साइड से, बाकी सबको आवाज आ रहा है ना? एक बार लिख दीजिए आप लोग, कंफर्म कर लीजिए। आप रिकनेक्ट, अच्छा चलिए बढ़िया है, आ रहा है सबको तो। तो अब हम चैट बॉक्स करते हैं बंद थोड़ी देर के लिए और चलिए हम लोग पढ़ाई कर लेते हैं। एक सेकंड रुकिएगा बस। हाँ, तो सोशलिज्म जो है वो समाज को सबसे ज्यादा महत्व देता है। जो लिबरलिज्म होता है वह प्राइवेट ओनरशिप को सपोर्ट करता है कि जितने भी फैक्ट्रीज है, कंपनीज है, सबको एक प्राइवेट इंडिविजुअल ओन करे। लेकिन अगर हम सोशलिज्म की बात करें तो सोशलिज्म कॉमन ओनरशिप को सपोर्ट करता है कि जो फैक्ट्री है या जो भी आपका कंपनी होगा वो पूरा का पूरा सोसाइटी एक साथ मिलकर उसको रन करेगा। तो सोशलिज्म जो है वह कॉमन ओनरशिप में बिलीव करता है, लिबरलिज्म बिलीव करता है प्राइवेट ओनरशिप में। कैपिटलिज्म का मतलब प्राइवेट ओनरशिप ही होता है। जो सोशलिज्म है यह इक्वालिटी के कॉन्सेप्ट पर ज्यादा बेस्ड होता है। तो हमने क्या समझा, सोशलिज्म एक ऐसी आइडियोलॉजी है जो कि समाज को ज्यादा महत्व देता है, जो कहता है कि इंडिविजुअल को समाज के हित में काम करना चाहिए और जब समाज का हित पूरा होगा, जब सोसाइटी का इंटरेस्ट फुलफिल होगा, तो पूरे के पूरे इंडिविजुअल का भी आपका इंटरेस्ट फुलफिल होगा, क्योंकि सोसाइटी से अलग इंडिविजुअल नहीं होता है। ये आपका सोशलिज्म का कहना है। सोशलिज्म डिग्निटी ऑफ सोसाइटी पर बिलीव करता है कि हमें समाज को अधिक महत्व देना चाहिए, समाज की डिग्निटी जो है बनाए रखनी चाहिए।
अब सोशलिज्म जो है ये इनइक्वालिटी को भी कम करने की कोशिश करता है, जितनी भी इनइक्वालिटी आपको दिखाई देगी उसको भी कम करने की कोशिश करता है, सबको इक्वल राइट्स देने की कोशिश करता है, सबको समानता देने की कोशिश करता है। लेकिन समानता देने के लिए, कॉमन ओनरशिप लाने के लिए जो इनका तरीका है अलग-अलग है। सोशलिज्म का एक लक्ष्य है कैपिटलिज्म को खत्म करना, प्राइवेट ओनरशिप को खत्म करना। प्राइवेट ओनरशिप को खत्म करके किस चीज को जो है हमें स्थापित करना है, कॉमन ओनरशिप को स्थापित करना है। लेकिन कॉमन ओनरशिप को स्थापित करने का अलग-अलग तरीका हो सकता है और उसी के आधार पर आपके सोशलिज्म के बहुत सारे टाइप्स होते हैं। तो हम लोग सोशलिज्म के जो टाइप्स पढ़ने वाले हैं, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। ओके, तो सोशलिज्म का जो सबसे पहला टाइप जो मैं आपको बताने वाला हूँ वह है यूटोपियन Socialism. थोड़ा सा इनके बारे में चर्चा कर लेते हैं और उसके बाद हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो सोशलिज्म सबसे पहला हो गया यूटोपियन Socialism. दूसरा जो है इसको हम कहते हैं इवोल्यूशनरी Socialism, और तीसरा जो है उसको हम कहते हैं रेवोल्यूशनरी Socialism. रेवोल्यूशनरी, इसी रेवोल्यूशनरी Socialism को जो है मार्क्सिज्म कहा जाता है। रेवोल्यूशनरी Socialism और मार्क्सिज्म दोनों अलग-अलग चीजें नहीं है, एक ही चीज है। मार्क्सिज्म और सोशलिज्म भी अलग नहीं है, मार्क्सिज्म एक टाइप का सोशलिज्म ही होता है। जब हम मार्क्सिज्म के बारे में पढ़ेंगे तो मार्क्सिज्म में हम ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म के बारे में भी डिस्कस करेंगे। ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म, ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म का मतलब होता है कि कार्ल मार्क्स के विचार को लेकर जो थिंकर्स ने मार्क्सिज्म को आगे बढ़ाया उसको ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म हम कहते हैं। ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिस्ट में हम लेनिन को पढ़ने वाले हैं, हम माओ को पढ़ने वाले हैं, और हम जो है अलेक्जेंड्रा कोलेंटाई को पढ़ने वाले हैं और रोजा लग्जमबर्ग को पढ़ने वाले हैं। तो ये थिंकर्स को हम लोग ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म में पढ़ने वाले हैं। और जो कम्युनिज्म होता है, कम्युनिज्म के बारे में अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। कम्युनिज्म एक अलग से कोई आपका आइडियोलॉजी नहीं होता, कम्युनिज्म मार्क्सिज्म का एक स्टेज है, एक चरण है। उसके बारे में जब मैं आपको कार्ल मार्क्स के बारे में पढ़ाऊंगा आपको समझ में आएगा। अभी भी मैं उसके बारे में बताने वाला हूं आपको। ओके, अब यहाँ पे इनके टाइप्स जो हैं इसको कैसे अलग किया गया है, आखिर हम यूटोपियन Socialism को अलग क्यों रख रहे हैं, इवोल्यूशनरी Socialism को अलग क्यों रख रहे हैं, रेवोल्यूशनरी Socialism को अलग क्यों रख रहे हैं, क्योंकि इनका जो मेथड है काम करने का सबका अलग-अलग है, सबका लक्ष्य एक ही है। सोशलिज्म का एक ही लक्ष्य होता है कॉमन ओनरशिप को स्थापित करना, कि जितने भी आपके प्रॉपर्टी हो उसमें पूरा का पूरा समाज का हक हो, जो भी आपका समाज हो उसमें इक्वालिटी हो, उसमें डिग्निटी ऑफ सोसाइटी हो, लोगों को महत्व मिले, समाज को महत्व मिले, सब यही करना चाहते हैं। लेकिन इनका काम करने का तरीका अलग-अलग है। सब चाहते हैं कि कैपिटलिज्म खत्म हो जाए, सब चाहते हैं कि जो पूंजीपति है, जो बुर्जुआ जो समाज है उसको समाप्त कर दिया जाए और उनका जो प्राइवेट प्रॉपर्टी है उसको एक तरह से सबके बीच में बांटा जाए, सब ये काम चाहते हैं, लेकिन कैसे करेंगे वो चीज हम देखने की कोशिश करेंगे। तो जो यूटोपियन सोशलिस्ट होते हैं, जैसे आपके रॉबर्ट ओवेन्स हो गए, जैसे चार्ल्स फोरियर हो गए, तो ये आपके सैन साइमन हो गए, ये तीन सबसे इंपॉर्टेंट आपके यूटोपियन सोशलिस्ट हैं। इनके बारे में हमने अगले स्लाइड में बता भी रखा है। तो यूटोपियन सोशलिस्ट क्या कहते हैं, इनको यूटोपियन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनका विचार बड़ा आदर्शात्मक विचार है, बड़ा आइडियल है, बड़ा यूटोपियन है अपने आप में, उसको प्रैक्टिकली अचीव नहीं किया जा सकता है। इनसे पूछेगा सोशलिज्म कैसे लाया जा सकता है, सोशलिज्म का मतलब कि इक्वालिटी कैसे समाज में ला सकते हैं, कैसे कैपिटलिज्म को खत्म कर सकते हैं, कैसे प्राइवेट प्रॉपर्टी को गरीबों में बांट सकते हैं, कैसे कॉमन ओनरशिप ला सकते हैं। तो ये कहेंगे कि हमें जो कैपिटलिस्ट क्लास है, जो पूंजीपति वर्ग है, उनके सामने जाकर रिक्वेस्ट करना चाहिए हाथ जोड़कर, और उनका हृदय परिवर्तन करना चाहिए। We have to change their heart. जब उनका हार्ट चेंज हो जाएगा तो वो खुद समझ जाएंगे कि हम शोषण कर रहे हैं, हम गरीबों का एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं, और उसके बाद वो अपनी प्रॉपर्टी खुद छोड़ देंगे और समाज में बांटने के लिए दे देंगे। ऐसा होता है क्या? मतलब आप किसी के सामने, पूंजीपति के सामने हाथ जोड़िए, आप मेरे साथ साहब गलत कर रहे हैं, हमें छोड़ दीजिए साहब, या हमें कुछ पैसे दे दीजिए, अपने पूंजी को त्याग दीजिए साहब, आप गरीबों में बांटने के लिए दे दीजिए, कॉमन ओनरशिप स्थापित करने में मदद कीजिए, ऐसा कोई करेगा क्या? इसीलिए इनको यूटोपियन बोला गया, क्योंकि ये कहते थे कि जो चेतना है आपका पूंजीपति वर्ग का, कैपिटलिस्ट का, उसको हम लोग अपील करेंगे, उनके कॉन्शियसनेस को हमें अपील करना है, और जब उनके कॉन्शियसनेस को हम अपील करेंगे तो हम सोशलिज्म ला सकते हैं। इसीलिए इनको यूटोपियन बोला जाता है। I hope आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पे यूटोपियन सोशलिस्ट के बारे में लिखा हुआ है और इनके बुक्स लिखे हुए हैं जो कि आपको याद करना है। अब यहाँ पर यूटोपियन सोशलिस्ट जो है, जो कैबेट है, सेंट साइमन है, रॉबर्ट ओवेन्स है, चार्ल्स फोरियर है। इनफैक्ट रॉबर्ट ओवेन्स को फादर ऑफ यूटोपियन सोशलिज्म कहा जाता है, ध्यान में रखिएगा, CUET PG में आ सकता है। और बाकी ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, CUET PG में से पूछा जाता है। इनफैक्ट नेट का पेपर भी देखिएगा तो वहां भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, Who among the following is not a utopian socialist, इनमें से कौन सा यूटोपियन सोशलिस्ट नहीं है। आप ऑप्शन देखिएगा तो ऑप्शन आपको क्या दिखेगा नेट के पेपर में, जो प्रभात का बुक आप सबने खरीदा है, मेरे ख्याल से 2012 का पेपर होगा, Charles Fourier, Robert Owen, Saint Simon और पीजे प्रुधों। जो पीजे प्रुधों है वो एनार्किस्ट है, हम एनार्किज्म के बारे में भी पढ़ने वाले हैं, वहां पे हम पीजे प्रुधों के बारे में पढ़ेंगे। ओके, तो पीजे प्रुधों करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि वो यूटोपियन सोशलिस्ट नहीं है। और जो कैबेट है, कैबेट का एक बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, उसको हमें ध्यान में रखना है, वॉयज टू आइकेरिया। जो आइकेरिया है ये आपका इसका एक काल्पनिक द्वीप है, काल्पनिक द्वीप है जहां पे सोशलिज्म है, आइकेरिया। अब ये जो कल्पना है कि एक सोशलिज्म की दुनिया हो अपनी, जहां कोई किसी का शोषण ना करे, जहां कोई किसी को परेशान ना करे, सबके बीच में इक्वालिटी हो, ऐसा विचार क्या हमारे इंडिया में भी किसी ने दिया है? आप लोग में से कोई बताइए, I am opening the chat box. ऐसा कोई विचार दिया है क्या हमारे इंडिया में भी, एक ऐसा गांव का कल्पना या शहर का कल्पना जहां सब बहुत बेहतर हो, सोशलिज्म के तरह हो, जैसे आइकेरिया का कॉन्सेप्ट यहाँ पे दिया गया है कैबेट के द्वारा। एम एन रॉय, गांधी जी, गांधी जी का राम राज्य जो है ना, वो सोशलिज्म पर बेस्ड नहीं है, एनार्किज्म पर बेस्ड है। ओके, जो राम राज्य का कॉन्सेप्ट है वो एनार्किज्म पर बेस्ड है, सोशलिज्म पर बेस्ड नहीं है। गांधी जी सोशलिज्म को उतना सपोर्ट नहीं करते थे। नेहरू जी भी करेक्ट आंसर नहीं होंगे। इनफैक्ट आप लोगों को पढ़ना है, आप लोगों के सेमेस्टर फाइव में कबीर दास का सिंक्रेटिज्म के बारे में पढ़ना है। तो कबीर दास जो है ना, कबीर दास उसकी बात करते हैं। कबीर दास का कॉन्सेप्ट है आपका बेगमपुरा का, प्रेमनगर का, सुने हैं। फिर संत आप रविदास के बारे में सुने होंगे। तो जो संत रविदास है, फादर ऑफ यूटोपियन सोशलिज्म कहा जाता है रॉबर्ट ओवेन्स को, यूटोपियन सोशलिज्म के फादर, क्योंकि सबसे पहले जो ये बकवास था ना, इन्होंने ही शुरू किया था कि हाथ पैर जोड़ेंगे कैपिटलिस्ट के सामने, उनका हृदय परिवर्तन हो जाएगा, उनका हम लोग दिल चेंज कर देंगे, उसके बाद सोशलिज्म आ जाएगा समाज में। तो सबसे पहली बार यही बकवास करने वाले थे रॉबर्ट ओवेन्स, इसीलिए इनको फादर ऑफ यूटोपियन सोशलिज्म कहा जाता है। तो ये जो मैं आपको बता रहा था राम राज्य, देखिए इक्वालिटी का आना और कॉमन ओनरशिप होना दोनों अलग-अलग चीजें हैं। बहुत सारे थ्योरीज में समानता होता है। तो राम राज्य जो है सोशलिज्म में नहीं आता, वो एनार्किज्म में आता है। उन इनफैक्ट गांधी जी को जो है फिलोसफिकल एनार्किस्ट भी कहा जाता है। ओके, बहुत सारे स्कॉलर्स का ऐसा मानना है। तो ये जो आइकेरिया वाला कॉन्सेप्ट है, इसी तरह का कॉन्सेप्ट हमें अपने इंडिया में भी देखने को मिलता है। जो संत रविदास थे, संत रविदास के बारे में सबको ही जानते हैं। तो संत रविदास जी हैं वो बेगमपुरा, वो जो है प्रेम नगर की कल्पना करते हैं, एक प्रेम नगर बनाएंगे जैसे आइकेरिया का आइलैंड है उसी तरह से। कबीरदास की बात करें तो उनका बेगमपुरा का कॉन्सेप्ट है, बेगमपुरा प्रेमनगर, हम लोग उसको साइमल्टेनियसली आपस में सिनोनिमस भी मान लेते हैं, पर इन्होंने ऐसा कॉन्सेप्ट दिया है इन दोनों ने। ओके, तो यूटोपियन सोशलिस्ट हमारे यहाँ भी थे, जैसे आप रविदास का नाम ले सकते हैं, संत कबीर का नाम ले सकते हैं, इन दोनों का आप नाम ले सकते हैं। I hope समझ में आ गया यूटोपियन सोशलिज्म क्या होता है। अब हम लोग इवोल्यूशनरी सोशलिज्म के बात को करने वाले हैं। हाँ, अब यहाँ पे हम गांधी जी को छोड़ के इस पर आ जाते हैं इवोल्यूशनरी सोशलिज्म पर। आगे इवोल्यूशनरी सोशलिज्म में हमें क्या जानना है, सबसे पहले ये इवोल्यूशनरी सोशलिज्म टर्म किसने क्वाइन किया था? टर्म क्वाइन किया था एडवर्ड बर्नस्टीन नाम के एक थिंकर ने। आगे नाम लिखा हुआ है एडवर्ड बर्नस्टीन का, आगे हम लोग उसको देखने वाले हैं।
जो आपका इवोल्यूशनरी सोशलिज्म है वो कहता है कि हम एक दिन में जो है ना वो सोशलिज्म नहीं लेकर आ सकते, उसमें समय लगेगा, तो हमें सोशलिज्म को ग्रेजुअली लेकर आना है, धीरे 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 समाज में थोड़ा थोड़ा बदलाव कर करके कर करके सोशलिज्म लेकर आना है। अब यहाँ पर इवोल्यूशनरी सोशलिज्म की खास बात यह है कि ये पीसफुल मेथड को सपोर्ट करते हैं, ये कभी भी वायलेंस को सपोर्ट नहीं करते, पीसफुल मेथड को सपोर्ट करते हैं। एक इवोल्यूशनरी सोशलिज्म को छोड़कर, जिसको सिंडिकलिज्म कहा जाता है, उसको छोड़ दें तो बाकी के बाकी सब पीसफुल मेथड को सपोर्ट किया करते हैं कि सोशलिज्म हम लोग अच्छे से पीसफुली अपने समाज में लेकर आएंगे। अब जब हम सोशलिज्म लेकर आएंगे तो सोशलिज्म में स्टेट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होगा, इस चीज को ध्यान में रखिएगा। जो स्टेट होगा, स्टेट हमें सोशलिज्म लाने में मदद करेगा। स्टेट के पार्लियामेंट में हम जा सकते हैं, कानून बना सकते हैं और ये सोशलिज्म को लाने में मदद करेगा। तो ये स्टेट को जो है पॉजिटिव व्यू से देखते हैं, ये स्टेट को बढ़िया मान के चलते हैं और इनका मानना है कि स्टेट जो है वह एक गुड है, नेसेसरी गुड। जैसे मैंने आपको बहुत सारे स्टेटमेंट्स दिए थे, मैंने सबसे पहले आपको स्टेटमेंट दिया था क्लासिकल लिबरलिज्म का। क्लासिकल लिबरलिज्म क्या मानता है? State is necessary evil, state बुराई है लेकिन जरूरी भी है हमारे लिए, हमने क्लासिकल लिबरलिज्म में पढ़ा था। उसके बाद हमने आपको मॉडर्न लिबरलिज्म में आपको पढ़ाया था state is the source of virtue. State जो है हमारे अंदर विशेषताओं को डेवलप करने में मदद करता है, हमारे गुणों को डेवलप करने में मदद करता है, हमारे वर्चू को डेवलप करने में मदद करता है। उसी तरह से इवोल्यूशनरी सोशलिज्म का मानना है कि स्टेट एक नेसेसरी गुड है, जो राज्य है, राज्य हमारी मदद करेगा सोशलिज्म को लेकर आने में। ये आपका इवोल्यूशनरी सोशलिज्म का मानना है। ओके, तो इसको अलग से हम लोग क्यों रखें? क्योंकि इसका मेथड क्या है, इसका जो मेथड है पीसफुल मेथड है और साथ ही साथ ये स्टेट को सपोर्ट करता है। वहीं हम आगे बात करें रिवोल्यूशनरी सोशलिज्म की, तो रिवोल्यूशनरी सोशलिज्म को ही मार्क्सिज्म कहा जाता है। ध्यान में रखिएगा, मार्क्सिज्म एक प्रकार का सोशलिज्म है, मार्क्सवाद एक प्रकार का समाजवाद ही है। मार्क्सवाद का तरीका समाजवाद को लाने का अलग है, इसीलिए इसको अलग श्रेणी में रख लेते हैं। The method of bringing socialism in society is different, which was suggested by the Karl Marx. That is why the revolutionary socialism is a different type of the socialism. But this is a type of socialism. तो कार्ल मार्क्स कहते हैं कि अगर हमें लाना है सोशलिज्म समाज में, तो सबसे पहले हमें तो स्टेट को अबोलिश करना पड़ेगा। वह स्टेटलेस और क्लासलेस सोसाइटी की बात करते हैं, जहां कोई राज्य ना हो, जहां कोई आपका क्लास ना हो, कोई वर्ग ना हो। तो स्टेटलेस और क्लासलेस सोसाइटी जब तक नहीं होगा तब तक सोशलिज्म के हम गोल को अचीव नहीं कर पाएंगे। मतलब इक्वालिटी समाज में नहीं आ पाएगी, राइट। साथ ही साथ समाज में अगर आप देखिएगा तो कॉमन ओनरशिप नहीं आ पाएगा।
जो मार्क्सिज्म है यह पूरी तरह से प्राइवेट प्रॉपर्टी को अबोलिश कर देना चाहता है, ये बिल्कुल भी प्राइवेट प्रॉपर्टी को सपोर्ट नहीं करता। लेकिन अगर इवोल्यूशनरी Socialism की बात करें तो इवोल्यूशनरी Socialism प्राइवेट प्रॉपर्टी को सपोर्ट करता है, कहता है कि प्राइवेट प्रॉपर्टी को हम रेगुलेट करेंगे कानूनों के माध्यम से, पर पूरी तरह से प्राइवेट प्रॉपर्टी से लोगों को वंचित नहीं करेंगे, पूरी तरह से लोगों का प्राइवेट प्रॉपर्टी हम नहीं छीनेंगे। लेकिन मार्क्सिज्म कहता है कि प्राइवेट प्रॉपर्टी अलाउड होना ही नहीं चाहिए। I hope आपको क्लियर हो गया। जो इवोल्यूशनरी Socialism है ये डेमोक्रेसी में बिलीव करता है कि जो सरकार बनेगी डेमोक्रेसी के थ्रू बनेगी, चुनावों के थ्रू बनेगी। और जो आपका मार्क्सिज्म है, मार्क्सिज्म डेमोक्रेसी में नहीं बिलीव करता, मार्क्सिज्म डेमोक्रेसी को अपोज करता है, ये डिक्टेटरशिप में बिलीव करता है। और जहां जहां मार्क्सिज्म की थ्योरी अप्लाई हुई है वहां वहां आप एक ही पार्टी देख सकते हैं, which is called the communist party, और वहां पर वन पार्टी रूल होता है जो कि थोड़ा डिक्टेटरशिप के जैसा आपको देखने को मिलेगा। तो ये आपका सोशलिज्म और मार्क्सिज्म में अंतर है। आमतौर पर बोलचाल के भाषा में जिसको हम सोशलिज्म आमतौर पर कहते रहते हैं वो इवोल्यूशनरी Socialism है। आमतौर पर बोलचाल के भाषा में जिसको हम मार्क्सिज्म कहते रहते हैं वो आपका रिवोल्यूशनरी Socialism है। तो रेवोल्यूशनरी और इवोल्यूशनरी Socialism के बीच के अंतर को आप समझ गए, तो मतलब आप सोशलिज्म और मार्क्सिज्म के अंतर को समझ गए। तो जो सोशलिज्म है, अभी के बाद मैं इवोल्यूशनरी Socialism को सोशलिज्म कहूंगा, क्योंकि आमतौर पर हम लोग बोलचाल के भाषा में उसी का प्रयोग करते हैं, और रिवोल्यूशनरी Socialism को आमतौर के बोलचाल के भाषा में हम मार्क्सिज्म कहते हैं। तो सोशलिज्म पीसफुल मेथड से सोशलिज्म लाना चाहता है, मार्क्सिज्म जो है वो वायलेंट तरीके से एक बार में, एक बार में एकदम रेडिकल चेंज लाना चाहता है समाज में, कि एक ही बार में उठा फेंको सबको। ये जो है स्टेट को सपोर्ट करता है, ये स्टेट को सपोर्ट नहीं करता। इसीलिए मैंने मार्क्सिज्म में आपको बताया था कि कार्ल मार्क्स मानता है कि state is a monster, state हमेशा एक्सप्लॉइट करता है गरीबों को। स्टेट जो है वो किसके द्वारा बनाया गया है? पूंजीपतियों के द्वारा बनाया गया है। जब मैं कार्ल मार्क्स पढ़ाऊंगा, मार्क्सिज्म में मेनली हमें कार्ल मार्क्स के बारे में ही पढ़ना है, तो जो पॉलिटिकल थ्योरी है उसी में हम कार्ल मार्क्स का पॉलिटिकल थॉट पढ़ा देंगे, और जब वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट करेंगे तो वहां पे कार्ल मार्क्स नहीं पढ़ेंगे। ओके, तो मार्क्सिज्म में हमें कार्ल मार्क्स को ही पढ़ना है, उनका हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म, डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म, जो कि सेमेस्टर सिक्स का भी आपका सिलेबस है, तो आपका पूरा हो जाएगा। अब यहाँ पे डेमोक्रेसी को सपोर्ट किया जाता है आपका इवोल्यूशनरी Socialism या नॉर्मली Socialism के द्वारा, और मार्क्सिज्म डेमोक्रेसी को सपोर्ट नहीं करता। गोल दोनों का एक ही है, समाजवाद लाना। समाजवाद लाने का मतलब समानता लाना, समाजवाद लाने का मतलब कैपिटलिज्म को खत्म करना या कम से कम रिड्यूस कर देना। दोनों का गोल एक ही है, समाज को महत्व देना। गोल सबका एक ही है, पर तरीका अलग-अलग है, और क्योंकि तरीका अलग-अलग है, इनके तीन अलग-अलग टाइप्स हैं। I hope clear हो गया। अब हम लोग इवोल्यूशनरी Socialism पर आते हैं। मैंने आपको बता दिया तमाम चीजें, मैंने बोल दिया कि ये इवोल्यूशनरी Socialism है, इसको किसने क्वाइन किया है, एडवर्ड बेंस्टीन ने क्वाइन किया है। एम दोनों का सेम है, dignity of society, abolition of capitalism. दोनों सोसाइटी को ज्यादा महत्व देते हैं, कैपिटलिज्म को अबोलिश करने की कोशिश करते हैं। यहाँ भी आप देखिए सेम आपको गोल देखने को मिलेगा, लेकिन मेथड दोनों में अलग-अलग है।
इसका इवोल्यूशनरी मेथड है, धीरे धीरे हम सोशलिज्म को स्थापित करेंगे समाज में, धीरे धीरे लेकर आएंगे। यहाँ पर मेथड देखेंगे तो यहाँ पर रेवोल्यूशन करेंगे, और रेवोल्यूशन भी कैसा, वायलेंट रेवोल्यूशन भी हो सकता है, हिंसा भी अलाउड है, हिंसक क्रांति भी अलाउड है। क्रांति का मतलब हमेशा हिंसा नहीं होता। जैसे ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ तो ग्रीन रेवोल्यूशन में कहाँ मारपीट हुआ था? रेवोल्यूशन का मतलब होता है जब हम लोग समाज में एक बहुत बड़ा बदलाव ला देते हैं तो उसको रेवोल्यूशन कहा जाता है। अब रेवोल्यूशन में क्रांति हो भी सकती है, सॉरी सॉरी जो रेवोल्यूशन है, रेवोल्यूशन में हिंसा हो भी सकती है, वायलेंस हो भी सकता है, वायलेंस नहीं भी हो सकता है, राइट। अब जैसे आपका व्हाइट रेवोल्यूशन हुआ था, तो व्हाइट रेवोल्यूशन में तो एक दूसरे का गला नहीं काटा गया था इंडिया में, जिसको हम लोग जो है श्वेत क्रांति कहते हैं, राइट। जहाँ जो अमूल को बनाया गया लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा, आप लोग पढ़े होंगे मॉडर्न हिस्ट्री में, राइट। तो उसमें कौन सा मारपीट हुआ? कोई मारपीट नहीं हुआ है। ग्रीन रेवोल्यूशन इंदिरा गांधी जी के टाइम में आया तो उसमें कौन सा मारपीट हुआ? वहां भी कोई मारपीट नहीं हुआ है। तो रेवोल्यूशन का मतलब समाज में बहुत बड़ा बदलाव कर देना एक बार में। तो एक बार में जब हम रेडिकल चेंज अपने सोसाइटी में करते हैं उसी को रेवोल्यूशन आम शब्दों में बोला जाता है। लेकिन यहाँ कार्ल मार्क्स जो है वायलेंट रेवोल्यूशन से भी पीछे नहीं हटते, कहते हैं कि क्रांति में अगर हिंसा की जरूरत पड़ी, अगर मारने पीटने का जरूरत पड़े, मारपीट करो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ओके, I hope आपको क्लियर हो गया है। अब स्टेट को कैसा मानते हैं जो इवोल्यूशनरी सोशलिस्ट हैं, मैंने आपको अभी बताया ये नेसेसरी गुड मानते हैं। कहते हैं कि आपका स्टेट हमें मदद करेगा सोशलिज्म को स्टैब्लिश करने में। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम स्टेट की बात करें तो जो मार्क्सिज्म है स्टेट को कैसा मानता है, स्टेट को एक मॉन्स्टर मानता है। कहता है कि स्टेट हमेशा एक्सप्लॉइट करता है कॉमन पीपल को। अब यहाँ पे क्लास स्ट्रगल की थ्योरी है, अभी के लिए इतना ध्यान में रखिए, जब हम कार्ल मार्क्स पढ़ाएंगे तो क्लास स्ट्रगल का थ्योरी डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए इतना ध्यान में रखना है कि जो आपका रेवोल्यूशनरी Socialism है वो क्लास स्ट्रगल में बिलीव करता है, और जो इवोल्यूशनरी Socialism है वो क्लास स्ट्रगल में बिलीव नहीं करता। अब क्लास स्ट्रगल क्या होता है ये अपने आप में 15-20 मिनट का टॉपिक है, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे जब हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म करेंगे और जब आपका डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म अगले क्लास में करेंगे। ओके, I hope आपको क्लियर हो गया। यहाँ पे आपको डिफरेंस लिखा हुआ है, इवोल्यूशनरी Socialism मतलब आमतौर पर सोशलिज्म, रेवोल्यूशनरी Socialism मतलब कम्युनिज्म। एक चीज और ध्यान में रखिएगा, जो रेवोल्यूशनरी Socialism है मतलब मार्क्सिज्म, उसको साइंटिफिक Socialism भी कहा जाता है। अब साइंटिफिक क्यों कहा जाता है? क्योंकि कार्ल मार्क्स ने अपने मुंह से अपनी तारीफ करते हुए कहा था कि मैंने जो सोशलिज्म का विचार दिया है, the idea which I have propounded for socialism that is scientific in nature, और हम लोग इससे सोशलिज्म जो है स्टैब्लिश कर पाएंगे। तो इसीलिए जो है इसको साइंटिफिक Socialism कहा जाता है, क्योंकि खुद कार्ल मार्क्स ने अपने आइडिया को साइंटिफिक कहा, इसलिए हम लोग भी कह देते हैं। अब यहाँ पे हाँ बोलिए कमेंट बॉक्स में आप क्या कहना चाहते हैं। यहाँ, यहाँ तक सबको समझ में आ गया, राइट। अब अगला वाला जो पढ़ने वाले हैं बहुत आसान है, आप लोग को तुरंत समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन कहाँ से आएगा हम बता दे रहे हैं पहले। हाँ बोलिए बोलिए, आ, आ, क्या हो, आप, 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 आपका क्या क्वेश्चन है, पूछिए एक बार।
कम्युनिज्म का आइडिया मार्क्स का था या फिर लेनिन का? कम्युनिज्म का आइडिया मार्क्स का था, कार्ल मार्क्स का। कम्युनिज्म एक स्टेज है मार्क्सिज्म में। यूटोपियन एक बार और बता दीजिए, मार्क्सिज्म को ही कम्युनिज्म कहते हैं? नहीं, देखिए मार्क्सिज्म जो है ना, उस विचार में कम्युनिज्म एक चरण आएगा। मार्क्सिज्म में ही कम्युनिज्म की चर्चा होती है। आमतौर पर मार्क्सिज्म को ही कम्युनिज्म कह देते हैं, पर कम्युनिज्म जो है ना वो मार्क्सिज्म के अंदर की चीज है, वो कल के क्लास में समझ में आएगा। ओके, हाँ, further expanded by Lenin, Mao Zedong, correct, सही बात है। Utopian believe in democracy and state. Utopian socialist ने उनके बारे में कुछ बात ही नहीं किया स्टेट और डेमोक्रेसी के बारे में, इसीलिए ना उनको यूटोपियन कहा जाता है। यूटोपियंस ने क्या कहा? भास्कर साहब आपका क्वेश्चन है कि मार्क्सिज्म को ही कम्युनिज्म कहते हैं। हाँ, आमतौर पर बोलचाल के भाषा में कहते हैं, पर technically as a political science student communism और मार्क्सिज्म जो है एक दूसरे से रिलेटेड है, पर एक ही नहीं होता है। कम्युनिज्म एक आपका स्टेज होता है मार्क्सिज्म के थ्योरी में, जिसके बारे में कल चर्चा की जाएगी। यूटोपियन Socialism एक बार और बता देते हैं, ठीक है बता देते हैं। आ, जो इवोल्यूशनरी Socialism है ना, इवोल्यूशनरी Socialism के बहुत सारे टाइप्स होते हैं जिसको आज हम पढ़ने वाले हैं। जैसे पार्लियामेंट्री Socialism है, फेबियन Socialism है, जर्मन डेमोक्रेटिक Socialism है, जिसको आप रेफर कर रहे हैं मिस्टर अंजनी। तो जो आप डेमोक्रेटिक Socialism कह रहे हैं वो इवोल्यूशनरी Socialism का एक टाइप होता है। इवोल्यूशनरी Socialism में भी बहुत अलग अलग आपको विचार देखने को मिलेंगे, उसी के बारे में आज पढ़ने वाले हैं। गिल्ड Socialism इवोल्यूशनरी Socialism होता है। फर्दर एक्सपैंडेड बाय लेनिन, ये समझ नहीं आया। Further it was expanded by the Lenin. हाँ मतलब देखिए, कार्ल मार्क्स ने मार्क्सिज्म का थ्योरी दिया, अब बाद में एक्सपैंड किया ना मार्क्सिज्म के बारे में, लेनिन कुछ और विचार देते हैं, माओ और कुछ और विचार देते हैं, राइट। तो कम्युनिज्म जो है उसको बाद में एक्सपेंड की जो है एक्सपैंड किया गया। कार्ल मार्क्स ने जो है स्टार्टिंग में बात किया कम्युनिज्म के बारे में, उसमें थोड़ा थोड़ा बदलाव किया गया। हम उसके बारे में डिटेल में बताएंगे, अभी इसलिए नहीं बता सकते क्योंकि ये अपने आप में टॉपिक है। जैसा कि मैंने आपको बोला कि हम लोग ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो कार्ल मार्क्स को जब हम डिस्कस कर लेंगे तो लेनिन और माओ के बारे में भी डिस्कस किया जाएगा, तो इसके लिए कोई टेंशन की बात नहीं है, राइट। अब यूटोपियन Socialism का क्या मतलब है? यू, जो यूटोपियंस थे, जैसे आपके रॉबर्ट ओवेन्स हो गए, चार्ल्स फोरियर हो गए, सेंट साइमन हो गए, फिर आपके इबेट हो गए, तो ये सब क्या कहते हैं ना कि अगर हम लोगों को Socialism लाना है समाज में तो बस हाथ पैर जोड़िए कैपिटलिस्ट के सामने, उनका हृदय परिवर्तन कर दीजिए। मतलब कैपिटलिस्ट जो है अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी खुद छोड़ दें, इच्छा से छोड़ दें, साधु वाधु टाइप बन जाए, ऐसा कहना है यूटोपियन सोशलिस्ट का। समझ में आया?
Third thinker of Marxism Rosa Luxemburg, Rosa Luxemburg, उनके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे, right. Third thinker of Marxism नहीं, third thinker of orthodox Marxism. Marxism का बहुत सारा थिंकर है, हम लोग को कम से कम पांच सात थिंकर पढ़ना है मार्क्सिज्म का, लेकिन इंपॉर्टेंट सबसे तीन जो होता है हमारा, ऑर्थोडॉक्स अभी नहीं समझ में आएगा क्योंकि इसका अलग से ही क्लास लेंगे। मार्क्सिज्म का ही टाइप होता है ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म, तो उसी को देखिए ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म में लेनिन के बारे में पढ़ना होता है, माओ के बारे में पढ़ना होता है, रोजा लग्जमबर्ग के बारे में। तो अभी नहीं बता सकते हैं ना, एक, एक ही क्लास में कैसे सब बता सकते हैं। आज का टॉपिक हमारा इवोल्यूशनरी सोशलिज्म है, ये मैंने एक ओवरव्यू दे दिया कि क्या-क्या पढ़ना है सोशलिज्म के अंदर। तो यूटोपियन सोशलिज्म कंप्लीट हो गया, आज इवोल्यूशनरी सोशलिज्म कंप्लीट करेंगे, अगले क्लास में मार्क्सिज्म और ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म कंप्लीट करेंगे। Okay, Marxism and revolutionary socialism, Marxism and revolutionary socialism are exactly same, exactly same, दोनों में कोई अंतर नहीं है, क्लोज नहीं है, सिमिलर भी नहीं है, सेम ही है। जो रेवोल्यूशनरी सोशलिज्म है उसी को मार्क्सिज्म कहते हैं, right. Marxism is a type of revolutionary socialism. Can we say extreme socialism is Marxism? बिल्कुल आप कह सकते हैं। अब चलिए आगे हम लोग डिस्कस करते हैं कि अब चार्ट हम बंद कर रहे हैं। अब जो इवोल्यूशनरी सोशलिज्म है इसके अलग-अलग आपको टाइप्स देखने को मिलेंगे, जैसे फेबियन सोशलिज्म हो गया, जैसे जर्मन डेमोक्रेटिक सोशलिज्म हो गया, पार्लियामेंट्री सोशलिज्म भी कह देते हैं कभी-कभी। तो एक-एक करके चलिए उसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ओके, अब ये सब वही है, डिफरेंसेस है दोनों के बीच में। जैसे सोशलिज्म प्राइवेट प्रॉपर्टी को अलाउ करता है, लेकिन वो कंट्रोल भी करता है प्रॉपर्टी को लेजिस्लेशन के थ्रू। कम्युनिज्म जो है वो प्राइवेट प्रॉपर्टी को बिल्कुल अलाउ नहीं करता। सोशलिज्म स्टेट को सपोर्ट करता है, कम्युनिज्म उसको समाप्त कर देना चाहता है। और कुछ कुछ बातें हैं वो अगले क्लास में जब हम लोग कार्ल मार्क्स पढ़ेंगे तब समझ में आएगा। ये क्लास स्ट्रगल में बिलीव नहीं करते, सोशलिस्ट कम्युनिस्ट जो है क्लास स्ट्रगल में बिलीव करते हैं। सोशलिज्म रिलीजियस टॉलरेंस को प्रमोट करता है, कम्युनिज्म रिलीजन को अपोज कर देता है। कम्युनिस्ट कंट्री में रिलीजन को नहीं माना जाता। अब यहाँ पे हम लोग इवोल्यूशनरी सोशलिज्म के टाइप को पढ़ने वाले हैं। अब CUET PG में क्वेश्चन कैसे आएगा पहले वो बता देते हैं, तब इसके बारे में डिस्कस करेंगे, वरना हमें पता लगा कि पढ़ हमने सब दिया लेकिन क्वेश्चन बनाने ही नहीं आया तो दिक्कत हो जाएगा। फिर सबसे पहले पूछा जाता है कि फेबियन सोशलिज्म को कौन सपोर्ट करता है। ओके, तो फेबियन सोशलिज्म के इतने सारे सपोर्टर्स हैं। जवाहरलाल नेहरू बहुत फेमस सपोर्टर हैं फेबियन सोशलिज्म के, तो इन पर क्वेश्चन आने का ज्यादा चांस होता है। और जितने भी यहाँ पे थिंकर लिखे हुए हैं सब फेबियन सोशलिज्म के सपोर्टर्स हैं। यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट है फेबियन सोशलिज्म का, और यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट है फेबियन सोशलिज्म का, ये भी आपको पूछ सकता है एग्जामिनेशन में, स्टेटमेंट दे देगा, बोल देगा कि ये आइडिया जो है कौन से सोशलिज्म से रिलेटेड है, आपको आंसर करना पड़ेगा। इसी तरह से अगला जो इवोल्यूशनरी सोशलिज्म है इसको हम लोग कहते हैं German Social Democracy, या इसी को हम लोग कभी-कभी पार्लियामेंट्री सोशलिज्म भी कह देते हैं। समझ में आया? पार्लियामेंट्री सोशलिज्म, इसके कौन से थिंकर हैं? इसके आपके लैसेल नाम के थिंकर है, फर्डिनेंड लैसेल। अब इनकी थोड़ी सी थ्योरी है, उसको हमें समझना है, तो यहाँ से ये क्वेश्चन बनेगा। फिर Revisionism जो है, Revisionism में मैं आपको बता दूंगा, ये जो तीन चार बातें हैं ये अभी मैं आपको बस समझा दे रहा हूँ, अगले क्लास में बेहतर तरीके से बता दूंगा। यहाँ पे जो Revisionism है इसके बारे में एडवर्ड बैंस्टीन ने ही बात किया, जिन्होंने इवोल्यूशनरी सोशलिज्म के टर्म को क्वाइन किया था। तो ये हम लोग पढ़ लेंगे Revisionism के बारे में और थोड़ा सा इसके बारे में और जान लेंगे। गिल्ड सोशलिज्म भी इवोल्यूशनरी सोशलिज्म का ही टाइप होता है। गिल्ड सोशलिज्म के जो थिंकर हैं बड़ा फेमस है, जी डी एच कोल, बहुत फेमस है, आप सबने सुना भी होगा उनके बारे में। तो गिल्ड सोशलिज्म के बारे में पढ़ लेंगे। यहाँ गिल्ड का मतलब समझना बहुत इंपॉर्टेंट हमारे लिए कि गिल्ड होता क्या है। जब गिल्ड कर लेंगे तो फिर उसके बाद सिंडिकलिज्म के बारे में पढ़ लेंगे। अब सिंडिकेट और गिल्ड में क्या फर्क होता है ये भी समझ लेंगे। और जो आपका सिंडिकेट, जो आपका सोशलिज्म है जिसको सिंडिकलिज्म भी कहते हैं, इसका पेलोतियर और पॉगेट ये दोनों थिंकर है। तो आपका फर्नांड पेलोतियर और इमाइल पॉगेट ये दोनों थिंकर इसका है, और थोड़ा सा हम इसको समझा देंगे कि इसमें है क्या। तो क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाएगा? सिंडिकलिज्म का इंपॉर्टेंट थिंकर, तो पेलोतियर और पॉगेट याद रखना है। कॉन्सेप्ट थोड़ा सा याद रखना है कि ये कैसे सोशलिज्म लाने की बात करता है। उसी तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा जीडीएच कोल कौन से सोशलिज्म से रिलेटेड है, तो गिल्ड सोशलिज्म से रिलेटेड है। गिल्ड सोशलिज्म का थोड़ा विचार भी जान लेना है। उसी तरह से Revisionism जो है इसका भी आपको विचार जान लेना है, राइट। इसी को डेमोक्रेटिक सोशलिज्म कहा जाता है। अभी अंजनी पूछ रहे थे कि डेमोक्रेटिक सोशलिज्म क्या है। This is only democratic socialism, the revisionism is only called the democratic, अरे हम क्या लिख रहे हैं भाई, डेमोक्रेटिक सोशलिज्म, ओके, हम रेवोल्यूशन लिख दिए थे। I hope आपको क्लियर हो गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब चलिए एक एक करके हम डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि जितने भी मैंने आपको अभी बताया फेबियन सोशलिज्म के बारे में, या फिर German Social Democracy के बारे में जिसको पार्लियामेंट्री सोशलिज्म कहा जाता है, या Revisionism के बारे में जिसको डेमोक्रेटिक सोशलिज्म भी कहा जाता है, या फिर सिंडिकलिज्म या फिर गिल्ड सोशलिज्म, सबके सब किसके टाइप हैं? इवोल्यूशनरी सोशलिज्म के। अगर सबके सब इवोल्यूशनरी सोशलिज्म के टाइप हैं तो सबका एक विचार तो कॉमन होने वाला है। सब बोलेंगे कि हमें सोशलिज्म को पीसफुल मेथड से लाना है, सब बोलेंगे कि स्टेट जो है मदद करेगा सोशलिज्म लाने में, सब बोलेंगे कि डेमोक्रेसी के थ्रू हम लोग सोशलिज्म ला सकते हैं। सबका ये विचार होने वाला है। सब प्राइवेट प्रॉपर्टी को थोड़ा ना थोड़ा अलाउड जो है जरूर करेंगे, सब रिलीजियस टॉलरेंस को सपोर्ट करेंगे। तो जितना डिफरेंस यहाँ पे मैंने लिख रखा है, सबके सब सोशलिज्म के जितने भी कैरेक्टरिस्टिक हैं सबको सपोर्ट करेगा आपका इवोल्यूशनरी Socialism. इतना सबको क्लियर होना चाहिए। ये जो फीचर है सब में कॉमन होगा, फेबियनिज्म में भी कॉमन होगा, गिल्ड Socialism में भी कॉमन होगा, सिंडिकलिज्म में भी कॉमन होगा, सब में कॉमन होने वाला है। अब फेबियनिज्म के बारे में बात करते हैं। यहाँ तक किसी को कुछ डाउट है तो प्लीज पूछिए, हम बताएंगे। सबको समझ में आ गया ना कि आज पढ़ने क्या वाले हैं। अभी तक हम टॉपिक शुरू नहीं किए थे, अभी टॉपिक जाके हुआ है शुरू आज के क्लास का। समझ में तो आ गया ना कि पढ़ क्या रहे हैं, ये समझ में आना चाहिए। और ये भी तो समझ में आ गया कि CUET PG में पूछेगा कहाँ से, ये दो चीज क्लियर होना चाहिए, तब जाके फिर कॉन्सेप्ट समझना है, वरना कॉन्सेप्ट सब आता है, क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो पाए तो दिक्कत हो जाएगा। आज हम आप लोगों के साथ पास्ट ईयर पेपर्स भी शेयर कर देंगे क्लास के बाद। ओके, सबको क्लियर है, कोई डाउट का बात नहीं है। शुरू करें Fabian Socialism से। सिंडिकलिज्म का क्या एक्सेप्शन बताया था? सिंडिकलिज्म जो है ना, ये आपका वायलेंस को सपोर्ट कर देता है, कहते हैं मारपीट के भी सोशलिज्म ला सकते हैं, बट उतना खतरनाक मारपीट के बारे में नहीं बात करता है। मतलब जो मार्क्सिज्म है वो हत्या तक की बात कर देता है, मर्डर करने की। ये लोग हत्या तक की बात नहीं करते, ये पैर हाथ तोड़ने की बात करते थोड़ा बहुत, समझ रहे बात को। तो थोड़ा सा वायलेंस है सिंडिकलिज्म में, लेकिन वो वायलेंस का मात्रा थोड़ा कम है। फेबियन को डेमोक्रेटिक Socialism बोलते हैं, बोलते हैं सर मेरे ने पढ़ाया है। देखिए डेमोक्रेटिक Socialism सब है, सबके सब डेमोक्रेटिक Socialism है, सब में डेमोक्रेसी की चर्चा होगी। Fabian Socialism भी डेमोक्रेटिक Socialism है, आगे भी जो हमने सोशलिज्म पढ़ा सबके सब डेमोक्रेटिक Socialism है। लेकिन अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि ओपी गौबा में, एंड्रो हेवुड में किसको डेमोक्रेटिक Socialism लिखा रहता है, तो वो रिविजनल जो है Revisionism को लिखा रहता है डेमोक्रेटिक Socialism. फेबियनिज्म में भी डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी तो सब में है, मैंने बोला ना सबके सब इवोल्यूशनरी टाइप ऑफ Socialism है, सब में डेमोक्रेसी कॉमन होगा, तो सबके सबको आप डेमोक्रेटिक Socialism कह सकते हैं। लेकिन स्पेसिफिक तौर पर रिविजन जो आपका Revisionism का थ्योरी है उसको डेमोक्रेटिक Socialism कहा जाता है। चलिए अब इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। Fabian Socialism को भी लिखा है ओपी गौबा, हाँ बिल्कुल सही बात है। जो Fabian Socialism है ना वो लिबरलिज्म से मिलता जुलता है। ये मैंने कंटेंट ओपी गौबा से ही ले रखा है और कुछ सुब्रा रंजन मैम से और कुछ एंड्रो हेवुड से, तो तीनों बुक मिलाकर मैं आपको ये पढ़ा रहा हूँ। ओके, तो चलिए तब अब इसको शुरू कर देते हैं हम लोग। जहां से क्वेश्चन आएगा that is important for us. तो यहाँ पर जो Fabian Socialism है ये सबसे पहले ब्रिटिश वेराइटी ऑफ Socialism है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि Fabian Socialism की शुरुआत कहाँ हुई, ये ब्रिटेन में हुई। तो जो आपका ब्रिटिश वेरिएंट ऑफ Socialism है that is the Fabian Socialism. ये पीसफुल फॉर्म ऑफ Socialism है, राइट, क्योंकि ये पीसफुल मेथड को सपोर्ट करता है सोशलिज्म को लाने के लिए। अब यहाँ पर Fabian Socialism जो है ये मिडिल क्लास के मदद से सोशलिज्म लाने की कोशिश करता है। जो समाज में पढ़े लिखे मिडिल क्लास है उनको कहता है कि आप जाकर पूरे के पूरे समाज को समझाओ कि सोशलिज्म का क्या फायदा है।
कि सोशलिज्म से कैसे जो आपका इनइक्वालिटी है खत्म हो जाएगा, कैसे असमानता खत्म हो जाएगी। जब आप पूरे के पूरे समाज को समझा देंगे, देखिए कैपिटलिस्ट तो नहीं समझाने वाले जाकर गरीबों को कि सोशलिज्म का क्या फायदा है, क्योंकि अगर कैपिटलिस्ट समझा देंगे सोशलिज्म का फायदा तो उनकी प्रॉपर्टी कम हो जाएगी, उनकी प्राइवेट प्रॉपर्टी पूरी तरह से छीनी नहीं जाएगी, पर उन पर ज्यादा टैक्स लगाए जाएंगे, उनके पैसे को गरीबों में बांटा जाएगा, वेलफेयर किया जाएगा सोसाइटी का। तो इसीलिए ये तो बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करेंगे, बिल्कुल भी ये नैरेटिव, ये ज्ञान नहीं बांटने वाले समाज को। अब मिडिल क्लास ही एक ऐसा आपका क्लास है समाज में जो कि ना ज्यादा अमीर है ना ज्यादा गरीब है, और साथ ही साथ मिडिल क्लास का एक सबसे इंपॉर्टेंस आपका जो है फीचर होता है, वो पढ़े लिखे होते हैं, they are educated, the middle class is educated. तो मिडिल क्लास को कहा जा रहा है कि भाई साहब आप जाओ समाज में, समाज में जितने भी आपके पुअर लोग हैं, जितने भी वर्कर क्लास के लोग हैं, उनको समझाओ जाकर कि किस तरह से सोशलिज्म से फायदा पहुंच सकता है समाज को। जब एक बार आप लॉजिकली उनको समझा दोगे सोशलिज्म के बारे में तो सोशलिज्म कॉमन सेंस बन जाएगा, सब एक्सेप्ट कर लेंगे कि सोशलिज्म बहुत अच्छा चीज होता है, ये कॉमन जीने का एक तरीका ही बन जाएगा, कॉमन सेंस बन जाएगा सोशलिज्म, और उसके बाद आप सोशलिज्म ला सकते हैं। ओके, तो फेबियनिज्म कहता है कि सोशलिज्म आप एक दिन में नहीं ला सकते, सोशलिज्म के लिए सबसे पहले आपको इंतजार करना पड़ेगा, और इंतजार करना पड़ेगा तो क्या हाथ में हाथ धरे बैठना है? नहीं, आपको कुछ करते रहना है। क्या करते रहना है? तो जाकर आपको समाज में बताना है कि सोशलिज्म के क्या फायदे हैं। आप एक बार सोशलिज्म के फायदे बता दोगे तो उसके बाद सोशलिज्म जो है वो लॉजिकल कॉमन सेंस बन जाएगा आम लोगों का। और एक बार जैसे ही कॉमन सेंस बन गया आम लोगों का सोशलिज्म, तो आपका जो है आयरन गर्म होगा, लोहा गर्म होगा, उसी समय हथौड़ा मार दो। तो ये स्टेटमेंट बड़ा फेमस है कि strike when iron is hot, उसी समय वार करो जब लोहा गर्म हो। तो लोहा गर्म होने पर ही चोट करना है। तो ये कहता है Fabian Socialism. ये भी पूछा जाता है कि strike when iron is hot, ये कौन से सोशलिज्म के वेरिएंट का कहना है? तो ये Fabian Socialism के वेरिएंट का कहना है। Fabian Socialism, फेबियन जो है सोशलिज्म कैसे लेकर आएगा? मिडिल क्लास की मदद से। मिडिल क्लास क्या करेगा? मिडिल क्लास जो है समझाएगा जाकर गरीबों के कि सोशलिज्म का क्या फायदा होता है। एक बार वो समझ जाएंगे, एक बार समाज का कॉमन सेंस बन जाएगा जो सोशलिज्म है, उसके बाद जो स्टेट है, स्टेट सोशलिज्म लाने में मदद करेगा। स्टेट जो है वो कानून बनाएगा और कानून बनाकर सोशलिज्म लेकर आ जाएगा डेमोक्रेसी की मदद से। समझ में आया? चुनाव होंगे, चुनाव होंगे तो लोग उन्हीं को वोट करेंगे जो सोशलिज्म की बात करते हैं, क्योंकि सोशलिज्म कॉमन सेंस बन गया समाज का, सब सोशलिज्म को सपोर्ट करेगा। और जब एक बार सोशलिज्म वाले सरकार में जाएंगे तो वो कानून बनाएंगे, फिर लेजिस्लेशन करेंगे, और उसके बाद आपका जो है बन जाएगा सोशलिज्म, जो है सोसाइटी में आ जाएगा धीरे धीरे करके। एक बार में नहीं आ सकता, टाइम लगेगा इसमें, राइट। ये Fabian Socialism था। तो इंपॉर्टेंट यहाँ क्या क्या है?
मिडिल क्लास के मदद से सोशलिज्म ला रहे हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट बात, जब लोहा गर्म है तब हथौड़ा मारना है। तीसरा इंपॉर्टेंट बात, ये ब्रिटिश वेरिएंट है आपका सोशलिज्म का। चौथा इंपॉर्टेंट बात, डेमोक्रेसी से सोशलिज्म लेकर आएंगे। कैसे डेमोक्रेसी से? तो उन्हीं को चुनेंगे जो कि आपके सोशलिज्म को सपोर्ट करेंगे, समझ रहे हैं? तो इस तरह से कानून बना बनाकर बना बनाकर हमें आपको सोशलिज्म को लेकर आना है, कोई डाउट का बात नहीं है। इसीलिए कहा जाता है कि ये सोशलिज्म जो है ये मार्क्सिज्म से बहुत दूर है। मार्क्सिज्म और इसमें बहुत अंतर देखने को मिलेगा। इनफैक्ट ये लिबरलिज्म के काफी करीब है। कभी-कभी तो वेलफेयर स्टेट और फेमिनिज्म में अंतर कर पाना भी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जो हमने वेलफेयर स्टेट में पढ़ा था उसी तरह का बात ये भी कर रहा है, सबके वेलफेयर का ही बात कर रहा है, राइट। I hope समझ में आ गया सबको, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्लियर है फेबियन सोशलिज्म। अब आगे हम चलते हैं फेबियन, हाँ बोलिए, हाँ लिखिए, लिख, हाँ लिखिए कमेंट बॉक्स में। और आप लोग को भी कुछ क्वेश्चन पूछना है तो पूछिए। अब यहाँ पे थिंकर्स हैं, आ, कमेंट, कमेंट बॉक्स में लिखिए, कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन लिखिए। अब यहाँ पे जो जॉर्ज बर्नार्ड शॉ है, ये आपके इनके इंपॉर्टेंट थिंकर हैं। सिडनी वेब है, फिर आपके बी वेब है, सिडनी ओलिवर है, ग्राहम, ग्राहम वैलेस है और जवाहरलाल नेहरू है। इनका नाम एकदम ध्यान में रखिएगा, पूछा जाता है। Capitalism is a middle class ideology, then how? नहीं, कैपिटलिज्म जब शुरू हुआ था तो मिडिल क्लास वाले ही कैपिटलिज्म लेकर आए थे, लेकिन अब वो बहुत अमीर हो चुके हैं। तो कैपिटलिज्म मिडिल क्लास आइडियोलॉजी था जब वो शुरू हुआ था। शुरुआत में जो कैपिटलिस्ट थे वो मिडिल क्लास के लोग थे। समझ में आया? Socialism is far from Marxism. नहीं नहीं, मतलब ये जो, अच्छा ये ब्रिटिश जो वेराइटी है आपका सोशलिज्म का, इसका ये मतलब है कि फेबियन सोशलिज्म की शुरुआत ब्रिटेन में हुई थी, राइट। अब आगे क्या क्वेश्चन है? आगे क्वेश्चन है कि आपका सोशलिज्म जो है वो मार्क्सिज्म से फार कैसे है? सोशलिज्म की मैं नहीं बात कर रहा, मैं फेबियन सोशलिज्म की बात कर रहा हूँ। फेबियन सोशलिज्म जो है ये मार्क्सिज्म से काफी दूर है। मार्क्सिज्म लड़ाई झगड़े की बात करता है, एक बार में बदलाव करने की बात करता है। फेबियनिज्म एक बार में बदलाव करने की बात कर रहा है? नहीं, जब लोहा गर्म हो तब हथौड़ा लगाना है, उसकी बात कर रहा है। क्या फेबियनिज्म कह रहा है कि हम स्टेट को खत्म कर देंगे? नहीं, ये स्टेट के मदद से सोशलिज्म लाने की कोशिश कर रहा है। क्या फेबियनिज्म कह रहा है कि कि जो प्राइवेट प्रॉपर्टी है खत्म कर दो पूरा का पूरा? नहीं। क्या फेबियनिज्म डेमोक्रेसी खत्म करने की बात कर रहा है? बिल्कुल नहीं कर रहा है। लेकिन मार्क्सिज्म ये सब बातों को करता है, तो मार्क्सिज्म से काफी दूर है। लिबरलिज्म क्या डेमोक्रेसी को सपोर्ट करता है? लिबरलिज्म क्या स्टेट को सपोर्ट करता है? लिबरलिज्म क्या पीसफुल मीन्स को सपोर्ट करता है? बिल्कुल करता है। तो इसीलिए क्या लिबरलिज्म कानून में विश्वास करता है? बिल्कुल करता है। तो फेबियनिज्म भी इसी तरह की बात कर रहा है। तो ये आपका लिबरलिज्म के ज्यादा करीब है और मार्क्सिज्म से काफी दूर है। सिंपल सा बात है।
हम बता दिए, राइट, नियरेस्ट क्यों है लिबरलिज्म का, I think हमको, हाँ piece meal type, I think हम बता दिए कि क्यों लिबरलिज्म के करीब है, राइट, क्योंकि लिबरलिज्म में जितने फीचर्स हैं आपको ये फेबियन सोशलिज्म में देखने को मिलेंगे। हाँ, अपोजिट ऑफ मार्क्सिज्म नहीं, अपोजिट ऑफ मार्क्सिज्म हर एक सेंस में नहीं बोल सकते, मेथड में बोल सकते हैं, राइट, मेथड में बोल सकते हैं, क्योंकि लक्ष्य तो एक ही है। ये भी सोशलिज्म स्थापित करना चाह रहा है, मार्क्सिज्म भी सोशलिज्म लाना चाह रहा है समाज में, तो लक्ष्य एक है सबका, तरीका अलग अलग है। ये थिंकर्स के नाम ध्यान में रखने हैं, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ हो गया, सिडनी वेब हो गया, राइट, फिर आपका सिडनी ओलिवर हो गया, ग्राहम वेलिस हो गया, जवाहरलाल नेहरू हो गए। तो ये जो एक्सपोनेंट है ये आपके एक्सपोनेंट्स है, राइट। हाँ, ग्रेजुअल प्रोसेस, ग्रेजुअल प्रोसेस को सब सपोर्ट करेंगे जितना भी सोशलिज्म का टाइप पढ़ने वाले हैं, क्योंकि ये इवोल्यूशनरी सोशलिज्म है। हाँ, ये मॉडर्न लिबरलिज्म से काफी मिलता जुलता है, बिल्कुल सही बात है, इसीलिए वेलफेयर स्टेट और इसमें अंतर कर पाना काफी मुश्किल है। ओके, अब आगे हम बात कर रहे हैं, आगे अब चैट बॉक्स हम बंद कर दे रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए, कभी-कभी अंतर कर पाना सोशलिज्म में काफी मुश्किल होता है। ओके, यहाँ पे जो German Social Democracy है, सबसे पहले इसको पार्लियामेंट्री सोशलिज्म कहेंगे। तो पार्लियामेंट्री सोशलिज्म कहेंगे, इसको दिया किसने था? फर्डिनेंड लैसेल ने दिया था। अब यहाँ पर जब हम रिवीजन, जब हम रिवीजन, जब Revisionism की बात करेंगे तो इसमें भी हम लोग बात करेंगे डेमोक्रेसी के बारे में, पार्लियामेंट के बारे में, पर दोनों में अंतर है, इसको समझिएगा। यहाँ पे जो आपका German Social Democracy है वो सिर्फ और सिर्फ वर्कर क्लास के गवर्नमेंट को बनाना चाहता है, कहता है कि वर्कर्स स्टेट बनाएंगे, स्टेट को खत्म नहीं करेंगे, लेकिन वर्कर का जो है उसका स्टेट बनाएंगे। वर्कर का स्टेट कैसे बनेगा? तो चुनाव कौन लड़ेगा? चुनाव वर्कर्स लड़ेंगे। सभी वर्कर्स को समझ में आ जाएगा सोशलिज्म के बारे में, सभी वर्कर्स जाकर चुनाव लड़ेंगे। जब वर्कर्स चुनाव लड़ेंगे तो क्या वर्कर्स जीत, क्या वर्कर्स जीतेंगे चुनाव में? बिल्कुल जीतेंगे, क्योंकि वर्कर्स का पॉपुलेशन होता है ज्यादा, और डेमोक्रेसी में वन मैन वन वोट का सिद्धांत होता है, जिसका जितना ज्यादा पॉपुलेशन होता है वो उतना ज्यादा वोट लेकर आ सकता है। तो जो आपका वर्कर क्लास है अगर वो चुनाव में खड़ा होगा तो क्या जीतेगा? बिल्कुल जीतेगा। और जब वर्कर क्लास ही पूरा का पूरा गवर्नमेंट में हो जाएगा, मान लीजिए सौ सीट होगा पार्लियामेंट में, लोकसभा में फॉर एग्जाम्पल, और सौ में आपका वर्कर क्लास का लोग आया है, ट्रेड यूनियंस का लोग चुन के आया है, या जो वर्कर्स है वो चुन कर आया है, तो वर्कर स्टेट बन गया। समझ में आया बात? अब वर्कर स्टेट कब बात करता है? जो आपका German Social Democracy है, तो सबसे पहले तो ध्यान में रखिएगा कि इसको फर्डिनांड लैसेल ने दिया था। ये आपका जर्मन वेरिएंट है सोशलिज्म का, इसको जर्मनी में काफी ज्यादा पॉपुलर किया गया था। ओके, अब ये जो है ये वायलेंट तरीके से कैपिटलिस्ट स्टेट को थ्रो करने की कोशिश नहीं करता। आपको पता है क्योंकि ये इवोल्यूशनरी Socialism का टाइप है, तो ये पीसफुल मेथड को जो है उसको ज्यादा कंसिडर करेगा। अब यहाँ पर ये कहता है कि वर्किंग क्लास जो है, वर्किंग क्लास को एक पॉलिटिकल पार्टी बनाना चाहिए। तो वर्किंग क्लास एक पॉलिटिकल पार्टी बनाएगा और वर्किंग क्लास जो है अपने बारे में प्रचार करेगा चारों तरफ कि देखो वर्कर्स के साथ कितना ज्यादा शोषण हो रहा है, कितना ज्यादा ऑपरेशन हो रहा है, हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं, हमें आकर वोट दो। और जब वर्किंग क्लास पॉलिटिकल पार्टी बनाएगा और एक बार लोगों को समझा देगा जो कि वर्कर्स हैं, तो वर्किंग क्लास पॉलिटिकल पार्टी से चुनाव लड़ेगा तो जीतेगा कि नहीं? बिल्कुल जीतेगा। क्यों जीतेगा? क्योंकि वर्किंग क्लास के सभी लोग उसको वोट देंगे और वर्किंग क्लास जनसंख्या में अधिक होते हैं, अमीर काफी कम होते हैं कैपिटलिस्ट वाले, राइट, मुट्ठी भर होते हैं, लेकिन जो वर्किंग क्लास के लोग हैं वो बहुत ज्यादा होते हैं। तो वर्किंग क्लास सबका सब सीट ही जीत जाएगा, पूरा का पूरा पार्लियामेंट में उसका कब्जा हो जाएगा। समझ में आया? इसीलिए इसको पार्लियामेंट्री Socialism कहा जा रहा है। अब एक बार वर्किंग क्लास जो है आपका वर्कर्स स्टेट बना लेगा, कैपिटलिस्ट स्टेट को जो है उसको खत्म करके, उसको जो है रिप्लेस करके, तो उसके बाद क्या होगा? उसके बाद धीरे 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 बहुत सारे लेजिस्लेशन किए जाएंगे, बहुत सारे कानून बनाए जाएंगे, और जो आपका पार्लियामेंट है वो कानूनों के माध्यम से Socialism हमारे सामने ला देगा। समझ में आया? तो यहाँ भी कानून बना के ही Socialism लाना है, सब कानून में बिलीव कर रहे हैं। फेबियनिज्म भी बोला कानून बना के ही Socialism आएगा, वो भी पार्लियामेंट ही कानून बनाएगा। लेकिन फेबियनिज्म ये नहीं बोला था कि सिर्फ वर्कर क्लास चुनाव लड़ेंगे ना, ऐसा नहीं बोला गया था। ओके, यहाँ इनफैक्ट मिडिल क्लास का मदद लेने के लिए बोला गया था। यहाँ पे मिडिल क्लास से हमें नहीं लेना देना, यहाँ वर्कर क्लास अपना पॉलिटिकल पार्टी बनाएगा और वर्कर क्लास चुनाव लड़ेगा, वर्कर क्लास चुनाव लड़के जीतेगा और वर्कर क्लास जो है कैपिटलिस्ट स्टेट को वर्कर स्टेट बना देगा। वर्कर स्टेट मतलब जो प्रधानमंत्री है वो भी वर्कर क्लास का है, जो मंत्री है वो भी वर्कर क्लास का है, जितने भी आपके, अ, एमपीज हैं सब वर्कर क्लास के, तो वर्कर स्टेट हो गया। और उसके बाद Socialism लेकर आ जाएंगे। तो German Social Democracy में एक चीज ध्यान में रखिएगा, ये मार्क्सिज्म पर बिलीव नहीं करता है जो ये आपका German Social Democracy है, क्योंकि मार्क्सिज्म में बिलीव करता है तो रेवोल्यूशनरी Socialism का टाइप में ना आता, तो इवोल्यूशनरी Socialism वाला क्यों बिलीव करेंगे मार्क्सिज्म में, क्योंकि दोनों में अंतर है, एकदम नॉर्मल सी बात है। तो ये मार्क्सिज्म के सिद्धांतों को बिलीव नहीं करता, इस चीज को ध्यान में रखिएगा। ओके, I hope आपको क्लियर हो गया। यहाँ से तीन चार क्या क्या बातें ध्यान में रखनी है CUET PG के लिए। German Social Democracy को ही पार्लियामेंट्री Socialism कहा जाता है। German Social Democracy नाम से ही क्लियर है कि ये आपका जो है जर्मनी से आया है।
German Social Democracy के थिंकर कौन है? फर्डिनांड लैस, जो है लैसेल, उनका नाम है। अगला क्या बात में ध्यान रखना है कि सोशलिज्म कैसे लाएंगे? वर्कर स्टेट के मदद से। वर्कर स्टेट कैसे बनाएंगे? वर्कर लोग पॉलिटिकल पार्टी बनाएगा, जो है चुनाव जीतेगा, वर्कर स्टेट का स्थापना करेगा, फिर कानून बनाएगा और सोशलिज्म लेकर आएगा। ऐसे कानून बनाएगा जिससे आपका प्राइवेट प्रॉपर्टी को हम लोग डिस्पर्स कर सकें, डिस्ट्रीब्यूट कर सकें। समझ में आया बात? सिंपल सा लॉजिक, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्लियर हो गया। तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट हमारे लिए। अब यहाँ पर जो Revisionism है, इसको Revisionism इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसने कार्ल मार्क्स के थ्योरी को रिवाइज किया है। कार्ल मार्क्स के थ्योरी में बहुत सारी गलतियां थीं और उस कार्ल मार्क्स के थ्योरी को इसने रिवाइज किया, उसको क्रिटिसाइज किया। इन लोग जो है, जितना भी अभी तक हम आपको पढ़ाए हैं Fabian Socialism, ये कार्ल मार्क्स के थ्योरी को रिजेक्ट कर दिया, कारण नहीं दिया क्यों रिजेक्ट कर रहे हैं, बस रिजेक्ट कर दिया। ये भी कारण नहीं देता है, German Social Democracy कहता है नहीं मार्क्सिज्म ठीक नहीं है, कारण नहीं देता है कि क्यों ठीक नहीं है, राइट। अब यहाँ पर जो Revisionism है, ये भी डेमोक्रेसी के मदद से ही, ये भी जो है डेमोक्रेसी के मदद से ही लिबरल डेमोक्रेसी चुनाव वुनाव करा के और सोशलिज्म लाना चाहता है, ओके। ये भी लिबरलिज्म के जैसा ही है, लेकिन इसको रिविजन, इसको हम लोग Revisionism इसलिए कह रहे हैं क्यों, क्योंकि इसने कार्ल मार्क्स के थ्योरी में जो है कुछ रिवीजन किया है, that is why, right. तो कार्ल मार्क्स के कुछ ऐसे सिद्धांत हैं जिससे ये बिल्कुल भी सहमत नहीं है। अब ये क्यों सहमत नहीं है उसके बारे में हम लोग अगले क्लास में मार्क्सिज्म में बात कर लेंगे, लेकिन क्या-क्या थ्योरी से सहमत नहीं है उसको हम पहले आपको बता दे रहे हैं, ओके। अब यहाँ पर कार्ल मार्क्स ने बोला था कि क्लास स्ट्रगल जो है, क्लास स्ट्रगल से आपका रेवोल्यूशन होकर रहेगा। क्लास स्ट्रगल इतना ज्यादा बढ़ जाएगा आपका एक सोसाइटी में। अब क्लास स्ट्रगल क्या होता है ये सब हम कल के क्लास में बताने वाले हैं मार्क्सिज्म में, क्योंकि अभी बहुत टाइम लग जाएगा। तो कार्ल मार्क्स ने ये सारे प्रिडिक्शन कर रखे थे। अब ये सारे प्रिडिक्शन जो है कार्ल मार्क्स के हो गए गलत। कार्ल मार्क्स ने कहा था कि जैसे ही कैपिटलिज्म आएगा उसी तरह से आपका स्मॉल स्केल इंडस्ट्री पूरी तरह से खत्म हो जाएगा, सिर्फ लार्ज स्केल इंडस्ट्री ही बचेगा। क्या क्या स्मॉल स्केल इंडस्ट्री खत्म हो गया समाज से? नहीं खत्म हुआ है। सभी जगह स्मॉल स्केल इंडस्ट्री अभी भी काफी इंपॉर्टेंट होता है, एमएसएमई का काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है हमारे इकोनॉमी में। तो कार्ल मार्क्स ने बोला था कि लार्ज स्केल इंडस्ट्री ही सिर्फ बचेंगे, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री खत्म हो जाएगा। ऐसा तो हुआ नहीं। ऐसा क्यों हुआ कल के क्लास में समझेंगे। अब यहाँ पर कार्ल मार्क्स ने एक और बात बोला था कि मिडिल क्लास पूरी तरह से खत्म हो जाएंगे कैपिटलिज्म आने के बाद, क्योंकि मिडिल क्लास भी गरीब बन जाएगा। सिर्फ दो ही क्लास रहेंगे समाज में, एक हैव्स और एक have nots, एक अमीर और एक गरीब, राइट। दो ही समाज रहेंगे। क्या मिडिल क्लास खत्म हुआ?
मिडिल क्लास की संख्या तो और बढ़ गई कैपिटलिज्म में। तो यही बोल रहे हैं एडवर्ड बैंस्टीन कि भाई कार्ल मार्क्स तुमने तो बोला था कि पूरी तरह से मिडिल क्लास खत्म हो जाएगा कैपिटलिज्म आने के बाद, तो मिडिल क्लास तो खत्म होने के बजाय बढ़ गया, उनकी जनसंख्या तो सभी अभी सबसे अधिक हो गई, तो आपकी तो यहाँ पे जो थ्योरी है वो तो गलत हो जाती है। कार्ल मार्क्स ने बोला था कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्री खत्म हो जाएगा, सिर्फ लार्ज स्केल इंडस्ट्री रहा जो है रहेगा, ऐसा तो नहीं हुआ। समझ में आया बात? कार्ल मार्क्स ने बोला था कि क्लास स्ट्रगल और ज्यादा इंटेंसिफाई हो जाएगा, कैपिटलिज्म आने से वर्कर का कंडीशन बहुत ज्यादा खराब हो जाएगा, और ज्यादा खराब हो जाएगा। लेकिन क्या वर्कर क्लास का कंडीशन खराब हुआ और ज्यादा? कंडीशन तो बेहतर हुए, आठ घंटे का काम, उनको लाइफ इंश्योरेंस भी दिया जाता है कंपनी के तरफ से, यूरोपियन कंट्री में हेल्थ इंश्योरेंस भी दिया जाता है। तो आपने तो बोला था कि कैपिटलिज्म आने के बाद वर्कर क्लास का स्थिति और खराब होगा, स्थिति तो खराब हुआ ही नहीं। तो कार्ल मार्क्स ने जितना भी आपका बात बोला था वो बात को सबसे पहले लॉजिक से ये काटने की कोशिश करते हैं। अब क्या-क्या लॉजिक देते हैं वो जब मार्क्सिज्म पढ़ेंगे तब समझ में आएगा। तो इतना चीज ध्यान में रखिएगा, जो एडवर्ड बैंस्टीन है ये कार्ल मार्क्स के थ्योरी में रिवाइज करते हुए कहते हैं कि कार्ल मार्क्स तुमने गलती कर दी, कार्ल मार्क्स तुमने बोला था कि जो वर्कर क्लास है वर्कर क्लास की स्थिति और खराब हो जाएगी कैपिटलिज्म में, पर ऐसा नहीं हुआ, उनकी स्थिति बेहतर हुई है। तुमने बोला था मिडिल क्लास समाप्त हो जाएगा, मिडिल क्लास समाप्त नहीं हुआ, मिडिल क्लास और ज्यादा बढ़ गया है। मिडिल क्लास की सबसे अधिक जनसंख्या अभी अगर समाज में देखी जाए तो। कार्ल मार्क्स तुमने बोला था स्मॉल स्केल इंडस्ट्री पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री समाप्त नहीं हुई है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री और ज्यादा फ्लरिश कर रही है, छोटे छोटे स्टार्टअप्स और ज्यादा फ्लरिश कर रहे हैं, एमएसएमई और ज्यादा बेहतर तरीके से काम कर रहा है। तुमने ये सभी बातें बोली, सब गलत साबित हुई। तो रिवाइज कर रहा है कार्ल मार्क्स के थ्योरी में, इसीलिए इसको अलग से एक थ्योरी मानते हैं Revisionism का, राइट। वरना बात वो भी यही बोलने वाला है, बात यही बोलने वाला है। कार्ल मार्क्स ने यह भी बोला था कि आपका क्लास जो कॉन्फ्लिक्ट है ये कभी खत्म नहीं होगा, आपस में लड़ाई झगड़ा करते रहेंगे, राइट, हमेशा लड़ाई झगड़ा होते रहेगा। क्लास कॉन्फ्लिक्ट, एक रिच क्लास एक पुअर क्लास, लेकिन रिच क्लास और पुअर क्लास में हमेशा लड़ाई झगड़ा नहीं होता, दोनों एक दूसरे से इंटरलिंक्ड होते हैं। पुअर को भी पता है कि अगर अमीर नहीं रहेगा तो हमारा काम नहीं चलेगा, और अमीर को भी पता है कि गरीब के बिना हमारा काम नहीं चलेगा, तो उनके बीच में समन्वय है। आप भले ही ये स्थिति भारत में ना देखें, लेकिन यूरोपियन कंट्री के पर्सपेक्टिव से अगर आप देखिएगा तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगा। यूरोपियन कंट्री में हर एक इंडिविजुअल की अपनी डिग्निटी होती है। वहाँ जो आपके घर में जो मेड आते हैं काम करने, उनको हाउस हेल्प बोला जाता है, और उनको मिस्टर कह के या मिस या मिसेस कह के बोला जाता है। ऐसे नहीं ये काम कर दो, ऐसे नहीं बोला जाता है। Mister X Y Z, miss X Y Z या Mrs X Y Z, respect के साथ।
तो ये चीजें जो आप कह रहे थे कार्ल मार्क्स कि क्लास कॉन्फ्लिक्ट कभी खत्म नहीं होगा, इनएविटेबल है, ऐसा तो कुछ हुआ नहीं। समझ में आया? इसीलिए बेंस्टीन कहते हैं कि देखो भैया, मैं तो डेमोक्रेसी को प्रीफर करूंगा, क्योंकि ये डेमोक्रेसी को प्रीफर करते हैं इसीलिए मैंने इसको डेमोक्रेटिक सोशलिज्म कहा। अब आप बोलेंगे फेबियनिज्म भी तो डेमोक्रेसी की बात की, बिल्कुल बात किया। डेमोक्रेसी की बात की तो वर्कर स्टेट भी डेमोक्रेसी की बात कर रहा है, पार्लियामेंट्री सोशलिज्म बिल्कुल बात कर रहा है, सबके सब डेमोक्रेटिक सोशलिज्म हम कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पर सिर्फ डेमोक्रेसी की बात की जा रही है, सिर्फ और सिर्फ डेमोक्रेसी की, इसीलिए मैंने इसको डेमोक्रेटिक सोशलिज्म कहा था और बुक्स में भी ये आपको देखने को मिलेगा। I hope आपको क्लियर हो गया। लेकिन आम तौर पर ऐसी हमारी सहमति है कि फेबियनिज्म को हम लोग डेमोक्रेटिक सोशलिज्म कह देते हैं, लेकिन कुछ बुक में Revisionism को डेमोक्रेटिक सोशलिज्म लिखा रहता है, लेकिन डेमोक्रेटिक सोशलिज्म कहीं टर्म आएगा नहीं क्योंकि सबके सब डेमोक्रेटिक सोशलिज्म है। I hope आपको समझ में आ गया। तो यहाँ पे डेमोक्रेसी को हमें प्रिफर करना है। डेमोक्रेसी जो है, डेमोक्रेसी से आपका जो एडल्ट फ्रेंचाइज है, सब जनता वनता वोट करेगा, जनता वोट करके सरकार बनाएगा, सरकार बना के और फिर उसके बाद लेकर आएगा अपना सोशलिज्म कानून बनाकर। तो Revisionism ये इसलिए अलग है क्योंकि इसने कार्ल मार्क्स की थ्योरी को रिवाइज किया है। समझ में आया बात? कार्ल मार्क्स की थ्योरी को क्रिटिसाइज किया है। इन्होंने कार्ल मार्क्स की थ्योरी को नहीं माना, रिजेक्ट कर दिया, लेकिन कारण नहीं बताया। इसने भी कार्ल मार्क्स के थ्योरी को नहीं माना, रिजेक्ट कर दिया, कारण नहीं बताया। इसने कार्ल मार्क्स के थ्योरी को नहीं माना, रिजेक्ट कर दिया, कारण बताया। तीन कारण, चार कारण इनफैक्ट, बहुत इंपॉर्टेंट कारण। इसीलिए Revisionism, I hope समझ में आ गया। तो Revisionism कौन देता है? Revisionism एडवर्ड बैंस्टीन देता है, कोई डाउट की बात नहीं है। दो और है, गिल्ड सोशलिज्म और आपका सिंडिकलिज्म। अब यहां पर दो कॉन्सेप्ट हमें समझना पड़ेगा गिल्ड सोशलिज्म को समझने के लिए। देखिए दो तरह का रिप्रेजेंटेशन होता है, एक होता है territorial representation, territorial representation, representation, मेरा हैंडराइटिंग थोड़ा ज्यादा ही खराब है। दूसरा होता है functional representation. Functional representation Italy में चलता है, ओके। हमारे इंडिया में टेरिटोरियल रिप्रेजेंटेशन है। अगर लोकसभा के 543 सीट्स हैं हमारे कंट्री में, तो पूरे देश को 543 पार्ट्स में बांट दिया जाता है, ओके, और वहां से नेता चुनकर जाते हैं। अब टेरिटोरियल रिप्रेजेंटेशन जो है वह एक टेरिटरी को रिप्रेजेंट करने का काम करता है, ओके। लेकिन यहां पर क्या टेरिटोरियल रिप्रेजेंटेशन में जो डिफरेंट क्लासेस हैं बाय प्रोफेशन हमारे सोसाइटी में, क्या उनके हितों के बात कोई कर रहा है पार्लियामेंट में? एक प्रोफेसर का ग्रुप हो सकता है, क्या प्रोफेसर के बारे में बात किया जा रहा है पार्लियामेंट में कि उनकी क्या नीड है, उनको क्या चाहिए? क्या टीचर्स की बात की जा रही है? क्या डॉक्टर्स की बात की जा रही है? क्या लॉयर्स की बात की जा रही है?
क्या बिजनेसमैन की बात की जा रही है? क्या वर्कर क्लास की बात की जा रही है? अलग, अगर वर्कर क्लास और बिजनेसमैन का बात कर भी ले रहे हैं, फार्मर का बात कर भी ले रहे हैं, बाकी और प्रोफेशंस का क्या? टीचर्स की अपनी कुछ नीड्स होती है, उनके बारे में डिस्कस करने वाला कौन है पार्लियामेंट में? एडवोकेट्स के बारे में, डॉक्टर्स के बारे में, इंजीनियर्स के बारे में, who is taking care of them? कौन उनकी बात कर रहा है? कोई नहीं बात कर रहा। फंक्शनल रिप्रेजेंटेशन में क्या होता है, हम लोग टेरिटरी पर वोट नहीं करते, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग बाय प्रोफेशन लोगों को चुनते हैं। मान लीजिए 543 सीट है तो उसमें से कुछ सीट जो है टीचर को दे देंगे, कुछ सीट जो है एडवोकेट को दे देंगे, कुछ सीट लॉयर जो कुछ सीट है वो डॉक्टर को दे देंगे, कुछ सीट इंजीनियर को दे देंगे। समझ रहे हैं बात? अगर मान लीजिए एक सीट इंजीनियर को दिया गया, वैसे 10 सीट दिया गया, लेकिन आपका एक सीट पर बहुत सारे इंजीनियर खड़े हो सकते हैं चुनाव में, 4-5 इंजीनियर हुए, अब इसको वोट भी सिर्फ इंजीनियर ही करेगा, तो जो सबसे बेहतर इंजीनियर होगा वो जीत कर जाएगा चुनाव। इसी तरह से अगर आप सुने होंगे तो जो आपका ट्रेड चेम्बर्स होता है डिस्ट्रिक्ट्स में, उसमें ऐसे ही चुनाव होता है। जो ट्रेड चेम्बर्स होते हैं वो आपके बिजनेस को रिप्रेजेंट करते हैं एक एक डिस्ट्रिक्ट में। जैसे रांची का आपका ट्रेड चैम्बर कॉमर्स है, जैसे और भी आपके भी स्टेट में डिस्ट्रिक्ट में देखिएगा तो चैम्बर कॉमर्स आपको देखने को मिलेगा। तो फंक्शनल रिप्रेजेंटेशन कहता है कि भाई टेरिटरी के बेसिस पर अगर तुम रिप्रेजेंट करोगे ना, काम नहीं चलेगा, क्योंकि टेरिटरी में आप प्रोफेशन की बात नहीं करते और बहुत सारे बहुत सारे प्रोफेशनल लोग आपको देखने को मिलेंगे। तो प्रोफेशनल लोग की नीड अलग-अलग है, सबके लिए अलग-अलग इकोनॉमिक पॉलिसीज चाहिए, तो आप तो सबको एक साथ लेकर चल रहे हो, कैसे काम चलेगा? तो गिल्ड Socialism जो है कहता है फंक्शनल रिप्रेजेंटेशन के बारे में। जैसे इटली में चुनाव होता है, जैसे टीचर जो है चुनाव में खड़ा होगा, टीचर ही वोट करेगा। ऐसा कुछ होता है क्या हमारे इंडिया में कहीं भी कॉन्स्टिट्यूशन में? अगर आपने कभी पढ़ा होगा या कुछ भी आइडिया नॉलेज, ऐसा कभी कुछ होता है क्या हमारे यहाँ भी कुछ इस तरह का फंक्शनल रिप्रेजेंटेशन है क्या? बिल्कुल सही जवाब शिवांश, राइट। एमएलसी, राइट। जो हमारे एमएलसीज होते हैं, जो हमारा विधान परिषद है, विधान परिषद कुछ ही राज्यों में है, यूपी में है, बिहार में है, कुछ ही राज्यों में है, राइट। तो जो एमएलसीज होते हैं, member of legislative council, right, तो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है वो आपके इस तरह से चुने जाते हैं। मैं आपको जब स्टेट लेजिस्लेचर के बारे में पढ़ाऊंगा तो वहां पे पढ़ाऊंगा। कुछ सीट्स जो हैं ग्रेजुएट्स के लिए जाते हैं, कुछ सीट्स जो हैं वो आपके जाते हैं टीचर्स के लिए, राइट। इस तरह से वहां भी जो है रिप्रेजेंटेशन मिलता है। सर कैसे फंक्शनल टेरिटोरियल से बेहतर कैसे है? अब हम आ, देखिए, हम ना टेरिटोरियल को सपोर्ट करें ना फंक्शनल को, हम गिल्ड Socialism का बता रहे हैं। गिल्ड Socialism कैसा मानना है कि आपका जो फंक्शनल रिप्रेजेंटेशन है उसमें हर एक प्रोफेशन के इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट किया जाएगा। अब डॉक्टर का बात कौन करता है पार्लियामेंट में? कोई नहीं करता है, क्योंकि डॉक्टर्स है ही नहीं।
राइट। तो डॉक्टर का कोई बात करने वाला नहीं है, एडवोकेट्स का कोई बात नहीं करने वाला है, टीचर प्रोफेसर का कोई बात नहीं करता। उनका भी तो कुछ अलग नीड होगा, उनका भी तो कुछ अलग इकोनॉमिक इंटरेस्ट होगा, उसको भी तो पूरा करना चाहिए। तो इसीलिए गिल्ड सोशलिज्म कहता है कि फंक्शनल रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। I hope आपको समझ में आ गया। तो एमएलसी में इसी तरह से कुछ हमारे यहाँ होता है, जैसे यूपी में, बिहार में आप देखिएगा, महाराष्ट्र में अगर आप देखिएगा, तो जहां जहां भी आपको देखने को मिलेंगे विधान परिषद आपको देखने को मिलेगा। ओके, हम स्टेट लेजिस्लेचर में इसके बारे में पढ़ाएंगे जब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन करेंगे। अब यहाँ पर आगे हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पर गिल्ड का मतलब समझिए आप, और यहीं पे मैं सिंडिकेट का मतलब समझा दे रहा हूँ। सिंडिकेट टर्म जो है स्टूडेंट्स में बहुत फेमस है, मतलब जब हवा पानी देना रहता है तो डीलिंग देते समय कहते हैं ना हम लोग, हमारा सिंडिकेट बहुत मजबूत है, कुछ भी कर सकते हैं हम, राइट। गिल्ड और सिंडिकेट में क्या फर्क होता है? गिल्ड जो है ना, ये किसी भी प्रोफेशन का हो सकता है। जैसे डॉक्टर का एक ग्रुप है तो उसको भी गिल्ड बोलेंगे, जैसे वर्कर का एक ग्रुप है उसको भी गिल्ड बोलेंगे, अगर लॉयर्स का ग्रुप है तो उसको भी गिल्ड बोलेंगे। तो जो गिल्ड है ये किसी का भी हो सकता है, इकोनॉमिक इंटरेस्ट पर गिल्ड बनाया जाता है। समझ में आया? गिल्ड इकोनॉमिक इंटरेस्ट पर बनता है, गिल्ड किसी का भी हो सकता है, टीचर्स का गिल्ड हो सकता है, इनफैक्ट पुलिस एसोसिएशन होता है वो भी एक तरह का गिल्ड होता है, राइट। तो गिल्ड जो है प्रोफेशन के जो है इस्तेमाल जो है उसके बेसिस पर बनाया जाता है। डॉक्टर का अलग गिल्ड हो गया, एडवोकेट का अलग हो गया, टीचर का अलग हो गया, प्रोफेसर का अलग हो गया, तो इस तरह से गिल्ड बनते हैं। लेकिन सिंडिकेट जो है, अच्छा एक बात और, गिल्ड वर्कर का भी हो सकता है, लेकिन अगर हम बात करें सिंडिकेट की, तो सिंडिकेट जो टर्म है, ये सिंडिकेट सिर्फ ग्रुप ऑफ वर्कर क्लास को रिप्रेजेंट करता है। तो जब हम वर्कर क्लास के ग्रुप की बात करते हैं तो उसको सिंडिकेट बोला जाता है। So syndicate is the exclusive word, ये एक स्पेशल वर्ड है जो किसको रिप्रेजेंट करने का काम करता है, सिर्फ वर्कर के ग्रुप को रिप्रेजेंट करने का काम करता है। गिल्ड बाकी सबको रिप्रेजेंट करने का काम करता है। ओके, गिल्ड किसी भी ग्रुप को रिप्रेजेंट कर सकता है, बट बाय प्रोफेशन आपको देखना पड़ेगा। आप जाति धर्म के नाम पे नहीं देख सकते, प्रोफेशन के आप स्तर पर देख सकते हैं। एक प्रोफेशन के जो लोग हैं वो एक गिल्ड का पार्ट बन सकते हैं। I hope आपको समझ में आया। तो यहाँ पर गिल्ड सोशलिज्म क्या कहता है कि भाई देखो, सबसे पहले हमें लाना पड़ेगा फंक्शनल रिप्रेजेंटेशन, फंक्शनल पार्लियामेंट। और फंक्शनल पार्लियामेंट में जो है ना, वो अलग अलग लोग चुनकर आएंगे, वकील चुनकर आएंगे, डॉक्टर चुनकर आएंगे, टीचर चुनकर आएंगे, प्रोफेसर चुनकर आएंगे। उनके अलग अलग आपके इकोनॉमिक इंटरेस्ट होंगे और वो उस हिसाब से, देखिए सोशलिज्म जो है ना, सबका जीडीएच कोल जो समर्थक है आपके गिल्ड सोशलिज्म के, इनका एक बड़ा फेमस स्टेटमेंट है कि socialism is like a hat.
राइट। सोशलिज्म एक टोपी के जैसा है और इस सोशलिज्म के टोपी को इतने लोगों ने पहना है कि उस टोपी का शेप ही खत्म हो गया, उसने अपना शेप लूज कर दिया है। मतलब सोशलिज्म को हर एक व्यक्ति, हर एक समाज अपने हिसाब से डिस्क्राइब करने की कोशिश करता है, अपने हिसाब से डिफाइन करने की कोशिश करता है। इसीलिए कह रहे हैं कि सोशलिज्म एक टोपी के जैसा है, सब उसको पहनने की कोशिश करते हैं। इतने लोगों ने उसको पहना है, इतने लोगों ने उसको पहना है कि उस टोपी का शेप ही नहीं अब पता चलता कि वो है क्या। तो सोशलिज्म का अलग अलग पर्सपेक्टिव होता है सबका। ओ सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ ये सीईएम जोड का है, राइट, सीईएम जोड का। सॉरी, एक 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 सेकेंड, ये जीडीएच कोल का नहीं है, सी सीईएम जोड का है, सॉरी। लेकिन जो गिल्ड सोशलिज्म है इसमें सीईएम जोड भी आते हैं, इस चीज को ध्यान में रखिएगा, ओके। सीईएम जोड भी आते हैं। तो जो सीएम जोड है, मैं इनके बारे में बोल, मैं इनके बारे में रहता, गलती से जीडीएच कोल निकल गया मुंह से। तो जीडीएच कोल जो है और सीएम जोड, ये दोनों गिल्ड सोशलिज्म से बिलोंग करते हैं, राइट। अब यहाँ पर यही चीज हमें समझना है, सोशलिज्म का अलग अलग डेफिनेशन है सबके लिए, डॉक्टर्स के लिए अलग डेफिनेशन है, एडवोकेट के लिए अलग डेफिनेशन है। आप कैसे कह सकते हैं कि ये आपका सोशलिज्म है, वो खुद डिसाइड करेंगे कि उनका सोशलिज्म क्या होगा। तो फंक्शनल रिप्रेजेंटेशन के थ्रू सोशलिज्म को हम लोग इस्टेब्लिश कर सकते हैं पार्लियामेंट में जो है अपने प्रोफेशन के बेसिस पर। Guild means group, guild means group, लेकिन एक काम करने वाले लोगों के ग्रुप को गिल्ड बोला जाता है। जैसे टीचर है तो टीचर का ग्रुप को गिल्ड बोलेंगे, डॉक्टर का ग्रुप को गिल्ड बोलेंगे। हाँ, guild of worker is syndicate, बिल्कुल सही बात। सिंडिकेट सिर्फ और सिर्फ वर्कर के ग्रुप को बोला जाता है, लेकिन गिल्ड किसी भी प्रोफेशन के ग्रुप को बोला जा सकता है। डॉक्टर के ग्रुप को, लॉयर के ग्रुप को, टीचर के ग्रुप को, प्रोफेसर के ग्रुप को, आप जितने भी प्रोफेशन सोच सकते हैं, इंजीनियर के ग्रुप को, राइट। आपका क्या क्वेश्चन है प्रभु? मार्क्सिज्म से काफी कॉन्सेप्ट कॉमन है गिल्ड सोशलिज्म में। आम, ऐसा हम नहीं कह सकते कि मार्क्सिज्म से कॉमन है इसमें, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल मार्क्सिज्म तो स्टेट को ही, मार्क्सिज्म क्लासलेस सोसाइटी की बात करता है, मार्क्सिज्म से कॉमन नहीं कह सकते। कोल को फेबियन सोशलिज्म, नहीं नहीं, जीडीएच, देखिए जीडीएच कोल को फेबियन सोशलिज्म में लिखा हुआ देखिए उसको, लेकिन उसको उसमें मत रखिएगा क्योंकि क्वेश्चन गिल्ड सोशलिज्म से आएगा, क्योंकि आप गिल्ड सोशलिज्म भी पढ़िए आप ओपी गौबा में, तो वहां भी आपको जीडीएच कोल देखने को मिलेगा, ओके। इसीलिए हम कंफ्यूजन के लिए यहाँ पे नहीं लिखे हैं, क्योंकि जीडीएच कोल जब पूछेगा तो वो गिल्ड सोशलिज्म में पूछेगा, right. Labour union is a syndicate और गिल्ड, दोनों, लेबर यूनियन दोनों है, उसको गिल्ड भी बोल सकते हैं, सिंडिकेट भी बोल सकते हैं, ओके। तो सिंडिकेट एक गिल्ड हो सकता है, लेकिन सब गिल्ड सिंडिकेट नहीं हो सकता।
हाँ, मैंने आपका क्वेश्चन देखा, मार्क्सिज्म और गिल्ड सोशलिज्म में काफी चीजें मिलती जुलती हैं। नहीं, ऐसा नहीं है, नहीं मिलती जुलती हैं। यहाँ गिल्ड सोशलिज्म के बारे में I hope आप सबको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा कि गिल्ड सोशलिज्म किसने किसने दिया था, सी ई एम जोड ने दिया था, जी डी एच कोल ने दिया था। गिल्ड सोशलिज्म फंक्शनल रिप्रेजेंटेशन पर बिलीव करता है, ये चीज को ध्यान में रखना है, गिल्ड के मतलब को ध्यान में रखना है, बस इतना क्वेश्चन आएगा CUET में। ओके, ऐसे तो सब चीज में कॉमन निकाल देंगे शिवान साहब, राइट। यहाँ, यहाँ, यहाँ तक क्लियर है, राइट। अब चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पर नोट्स में मार्क्सिज्म और इसमें एक ही आप जो इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव बोल रहे हैं बस वही कॉमन है, बाकी कुछ कॉमन नहीं है। अब यहाँ पर सिंडिकलिज्म की बात करते हैं, यहाँ सिंडिकेट के बारे में बात करते हैं। ओके, अब यहाँ ये आपका पिलोतियर दिया था और पॉगेट दिया था। ये लोग इंस्पायर्ड कहाँ से हुआ था? ये लोग जो है जॉर्ज सोरेल नाम का एक थिंकर है जो कि एनार्किस्ट है, तो जॉर्ज सोरेल से इंस्पायर होकर इन्होंने सिंडिकलिज्म का सिद्धांत दिया है। ओके, ये हम लोगों को ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर वही चीज लिखा हुआ है कि जो सिंडिकलिज्म है वो कहता है कि आपका जो वर्कर का यूनियन है जो कि डिफरेंट है गिल्ड से। देखिए सिंडिकेट जो है वो वर्कर का यूनियन होता है और गिल्ड जो है इसका अलग-अलग इकोनॉमिक इंटरेस्ट होता है, जैसा कि मैंने आपको समझाया। तो सोशलिज्म कौन लेकर आएगा? सोशलिज्म सिंडिकेट लेकर आएगा। ये लोग कहते हैं कि सिंडिकेट पूरे कंट्री को चलाए, सिंडिकेट से पूरा का पूरा देश चलाएगा, वर्कर ही देश को चलाएगा। जब वर्कर का यूनियन पूरे देश को चलाएगा तब जाकर सोशलिज्म आ सकता है। और कहते हैं कि सोशलिज्म आने के लिए हम लोग लाने के लिए स्ट्राइक कर सकते हैं, हम लोग बंद बुला सकते हैं, ज्यादा अगर जरूरत पड़े तो दो चार डंडा पीट भी सकते हैं किसी को। तो सिंडिकलिज्म जो है थोड़ा सा वायलेंस को भी सपोर्ट करता है। तो ये क्या क्या मेथड बताता है, बोलता है बंद बुला लो, बंद बुलाते हैं ना आप लोग, उसी तरह से कहता है बंद बुला लो, मास डेमोन्स्ट्रेशन करो, प्रोटेस्ट करो, स्ट्राइक करो, फैक्ट्री में काम ही करना बंद कर दो। सिंडिकलिज्म का क्या तरीका है सोशलिज्म लाने का, सो सुन लीजिए। कहता है फैक्ट्री इसलिए चल रहा है, कैपिटलिज्म इसलिए चल रहा है क्योंकि वर्कर फैक्ट्री में काम कर रहे हैं। वर्कर स्ट्राइक पर आ जाएंगे, जब वर्कर स्ट्राइक पर आ जाएंगे तो फैक्ट्री चलना हो जाएगा बंद। कैपिटलिस्ट अपने घुटनों पर, कैपिटलिस्ट जो है रोएंगे वर्कर के सामने आकर, चलो हमारी फैक्ट्री में चल के काम कर लो, लेकिन हम लोग नहीं जाएंगे काम करने। हम लोग कैपिटलिस्ट के सामने शर्त रखेंगे, हमें शासन करने दो, हमें मैनेज करने दो कंपनी को, हमें फैक्ट्री को मैनेज करने दो, उसके बाद हमारे हाथ में पावर आ जाएगा। कितना बढ़िया बात है, कितना बढ़िया सोच रहे हैं, लेकिन कितना वाहियात मतलब आइडिया है, ऐसा कभी होगा? ये अपने आप में यूटोपियन आइडिया है। मतलब स्ट्राइक कर देगा वर्कर लोग तो कैपिटलिस्ट लोग घुटने पर आ जाएगा, कैपिटलिस्ट लोग पैर वैर भी उसका धो लेगा वर्कर का, मालिक भी उसको बना देगा, कुछ भी, लेकिन है यही। ओके, और उसके बाद जो सिंडिकेट होगा, सिंडिकेट के पास पावर चला जाएगा और सिंडिकेट ही रूल करेगा पूरे कंट्री को, और सिंडिकेट सोशलिज्म लेकर आ जाएगा। ये आपका सिंडिकलिज्म है। पर सिंडिकलिज्म का ध्यान में रखिएगा कि सिंडिकलिज्म फ्रेंच वेरिएंट है, और फ्रांसीसी क्रांति में आप जानते हैं मारपीट तो हुआ ही था, आपको एग्जीक्यूट कर दिया था जो किंग लुई था उसको, राइट, और जो मैरी एंटोनियोट जो उसकी वाइफ थी उसको भी मार दिया था सब। तो फ्रांसीसी हमेशा क्रांति में बिलीव करते हैं और वायलेंट क्रांति में बिलीव करते हैं। डेली वेज इस method, sir daily wage worker इस मेथड को फॉलो नहीं कर सकते, एक दिन में भूखे मरेंगे। हाँ बिल्कुल सही बात है, डेली वेज वाले कहाँ से फॉलो करेंगे, बैंक वैंक वाले भी नहीं फॉलो कर सकते। कुछ कुछ सरकारें जो है ना, इंडिया में भी मैं बता रहा हूँ, मुझे याद है जब रघुबर दास की सरकार थी झारखंड में, वो ठीक ठाक सीएम थे, बीजेपी के सीएम थे, ठीक ठाक थे, उन्होंने काफी हद तक नक्सलवाद को खत्म कर दिया था, काफी हद तक क्राइम खत्म हो गया था। वो थोड़ा मूडी आदमी थे। क्या किया बैंक वाला, बैंक वाला बोला कि हम स्ट्राइक पर जाएंगे, पारा टीचर बोला स्ट्राइक पर जाएंगे, बोला कि जो स्ट्राइक पर जाएगा सबको नौकरी से निकाल देंगे। दो तीन दिन देखा, दो तीन दिन के बाद स्ट्राइक नहीं खत्म हुआ तो बोला सबको लेटर निकालो, सबको निकालो नौकरी में से, दोबारा भर्ती करेंगे। सब तुरंत दौड़कर काम करने गया, राइट। तो ये अगर परमानेंट वर्कर भी स्ट्राइक करना चाहे तो इतना आसान नहीं है, राइट। कोई भी डिमांड जो है वो स्टेट नहीं मान लेगा ना इसी तरह से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। हाँ सिंगापुर में एयरपोर्ट एम्प्लॉय के साथ हुआ था, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये बहुत सारी सरकारें जो है वो सपोर्ट नहीं करती। I hope आपको क्लियर हो गया। तो ये आपका सिंडिकलिज्म है। सिंडिकलिज्म का थिंकर कौन है? आपका पेलोतियर और पॉगेट है। ये किससे इंस्पायर्ड होकर दिया है? जॉर्ज सोरेल से इंस्पायर्ड होकर दिया है। जॉर्ज सोरेल के बारे में एनार्किज्म में हम लोग पढ़ने वाले हैं। आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने पढ़ा इवोल्यूशनरी Socialism के बारे में। क्या क्या पढ़ा? सिंडिकलिज्म के बारे में, गिल्ड Socialism के बारे में, German Social Democracy के बारे में, फेबियन Socialism के बारे में, Revisionism के बारे में, इतना सारा पढ़ा हमने। सर गिल्ड वाले कैसे लाएंगे Socialism? गिल्ड वाले कह रहे हैं ना, जैसे सीएम जोड कहता है कि Socialism टोपी के जैसा है, जो चाहे वो पहनता है उसको अपने तरह से डिफाइन करता है। तो Socialism जो है, जितने भी प्रोफेशनल्स हैं, डॉक्टर्स, लॉयर्स, जितने भी लोग हैं, सब ग्रुप का लोग पार्लियामेंट में जाएगा, वहां डिस्कशन होगा कि आखिर सही मायनों में Socialism है क्या। तब एक एग्रीमेंट पर पहुंचेंगे और उसको अचीव करने की कोशिश करेंगे कानून बनाकर। क्योंकि Socialism जो मेरे लिए है, मे बी आपके लिए ना हो, मेरे लिए जो समानता है वो मे बी आपके लिए समानता का आपका पर्सपेक्टिव ना हो। तो ये अलग चीज है, ये आपका सब्जेक्टिव चीज है Socialism, और इसी को बताने का काम कर रहा है सीईएम जोड, राइट।
I hope आपको क्लियर हो गया। सीईएम जोड़ जो है इसी को बताने की कोशिश कर रहा है कि सोशलिज्म एक टोपी के जैसा है, सबको इसको पहनने का कोशिश करता है। इसको इतना पहना गया है कि इसने अपना शेप को लूज कर दिया है। कॉमन डेफिनेशन ऑफ सोशलिज्म, हाँ, तो सबसे पहले कॉमन डेफिनेशन सोशलिज्म का डिसाइड किया जाएगा गिल्ड सोशलिज्म के अनुसार, right. Syndicalism is violent technique, then how it came to be evolutionary socialism. क्योंकि ये क्लास स्ट्रगल को नहीं बिलीव करता, इसीलिए इसको इवोल्यूशनरी सोशलिज्म में लाया गया है। और ये पूरी तरह से स्टेट को समाप्त करने की भी बात नहीं करता है, इसीलिए इसको इवोल्यूशनरी सोशलिज्म में लाया गया है। मतलब जो आपका सिंडिकलिज्म है ना, वो आप समझिए कि ये ट्रांजिशन का आइडिया है, मतलब ये बीच वाला है। इसको मार्क्सिज्म में भी पूरी तरह से नहीं रख सकते हैं, इसको इवोल-, इसको इवोल्यूशनरी सोशलिज्म में भी नहीं रख सकते हैं। लेकिन क्योंकि आमतौर पर कुछ आइडिया जो है इसका मिलता जुलता है इवोल्यूशनरी सोशलिज्म से, तो बुक्स में वहीं पे लिखा रहता है। क्योंकि बुक्स में इवोल्यूशनरी सोशलिज्म में लिखा रहता है तो मैंने भी आपको पढ़ा दिया, राइट। क्योंकि एट the end तो बुक्स को ही फॉलो करना पड़ेगा। गिल्ड सोशलिज्म मतलब गिल्ड सोशलिज्म लेजिस्लेचर के थ्रू ही, हाँ सब कुछ लेजिस्लेशन के थ्रू आएगा, बस सिंडिकलिज्म वाले को छोड़ के। सिंडिकलिज्म जो है उसमें सिंडिकेट काम करेगा, लेबर यूनियन के थ्रू लेंगे, स्ट्राइक बॉयकॉट एटसेट्रा। हाँ बिल्कुल सही, सिंडिकलिज्म, हाँ बिल्कुल, लेबर यूनियन स्ट्राइक ये सब करके लाएगा। I hope आप लोग को क्लियर हो गया। सिंडिकलिज्म अपोजेस स्टेट, नहीं अपोज नहीं करता है स्टेट को, कहता है कि स्टेट बनेगा तो कैसा स्टेट बनेगा, सिंडिकेट का स्टेट बनेगा। Syndicate will act as the state, state रहेगा लेकिन सिंडिकेट एक्ट करेगा स्टेट के जैसा, राइट। अब यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा मार्क्सिज्म का बेस बना लेते हैं कल के लिए, ओके, ताकि कल से, चलिए बहुत बढ़िया, सबको अच्छा लग रहा है पढ़ने में। अब याद रखिएगा कॉन्सेप्ट से ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहाँ से आएगा वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। नोट्स कैसे बनाना है हम आपको बता दे रहे हैं, ओके। आ, एक ऐसे चार्ट बना लीजिएगा अपने नोटबुक में, ठीक है। यहाँ पर इवोल्यूशनरी सोशलिज्म लिख लीजिएगा ऊपर में, ठीक बात है। यहाँ पर फेबियनिज्म लिख लीजिएगा, फेबियनिज्म, ओके। अब यहाँ पर दो तीन कॉलम बना लीजिएगा, यहाँ पर लिख लीजिएगा, और पेज को हो सके तो पेज को ऐसे घुमा लीजिएगा ताकि आपको ज्यादा स्पेस मिल सके, ओके। ऐसे घुमा लीजिएगा क्योंकि आप लोग जो नोट्स लिख रहे हैं, नोट्स आप लोग बहुत बड़ा बड़ा बना दे रहे हैं। देखिए नोट्स जो होता है ना, नोट्स खुद को समझने के लिए होता है, नोट्स दूसरा को समझाने के लिए नहीं होता है। तो एक एक बात जो हम बताते हैं वो एक एक बात लिखिएगा तब तो आप दोबारा लेक्चरे कॉपी कर दे रहे हैं।
आप ऐसा कर सकते हैं, अगर आप लोग पीएसआईआर के लिए नोट्स बना रहे हैं फ्यूचर को सोचकर, तो आप ठीक बना रहे हैं। जैसे निधि जो उस दिन नोट्स भेजी थी, या फिर मेरे को मोहित भी भेजे थे, हर्ष पांडे भी भेजे थे, तो आप लोग चार पांच लोग मेरे को नोट्स भेजे हैं। अच्छा नोट्स है आप लोग का, बहुत बेहतर नोट्स है। लेकिन उस तरह से नोट बनाएगा ना सर तो 200-300 पेज का नोट चला जाएगा, 200 पेज का। हम लोगों को नोट्स CUET PG के लिए 80-85 पेज में खत्म कर देना है, और वही 80-85 पेज को हम लोग को एक हफ्ता पहले से रिवीजन करते रहना है, राइट। तो नोट्स खुद को समझाने के लिए होता है। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि एक पीएसआईआर के पर्सपेक्टिव से बना लीजिए और एक आ, नोट्स देखिए डिटेल आप बना सकते हैं, पर दो नोट्स बनाइए अगर ऐसा है तो। एक आप ठीक से नोट्स बना लीजिए, एक आप पॉइंट में बनाइए नोट्स, क्योंकि पॉइंट वाला ही रिवाइज कर पाएगा, पूरा नहीं रिवाइज कर पाएगा एक दिन पहले। ओके, तो फेबियनिज्म ऐसे लिख लिए। अब यहाँ पर आप एक कॉलम बना सकते हैं एक्सपोनेंट्स का, राइट, और एक कॉलम आप बना सकते हैं फीचर्स का। अब यहाँ पर ऐसे लिखिए ब्रिटिश वेरिएंट, ऐसे ब्रिटिश वेरिएंट। फिर आगे लिखिए strike when iron is hot, ऐसे लिख दीजिए। रोल ऑफ मिडिल क्लास या सिर्फ मिडिल क्लास। अब मिडिल क्लास वहां लिखा हुआ है तो बस समझ में आ जाएगा कि मिडिल क्लास जो है वो कॉमन सेंस बना देगा सोशलिज्म को पूरे समाज में, राइट। सपोर्ट स्टेट, ऐसा करके बस तीन चार पॉइंट नोट्स खत्म। एक्सपोनेंट का नाम लिखे, अगला वाला में आ गए। इस तरह से नोट्स बनता है। आ, पॉइंट वाला हम फैक्ट चार्ट देंगे, फैक्ट चार्ट तो हम देंगे, ओके, बट खुद से बनाइएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। फैक्ट चार्ट तो इसमें हम क्या फैक्ट चार्ट देंगे, ये तो सिंपल सा था, इसमें आप लोग खुद से बना लीजिएगा। जैसे गिल्ड सोशलिज्म लिखिएगा तो गिल्ड सोशलिज्म जो है, अब इसमें पूरा समझाने का जरूरत नहीं है कि गिल्ड क्या होता है। गिल्ड समझे ना क्लास में गिल्ड क्या होता है, समझ गए। तो यहाँ पर लिख दीजिए सी ई एम जोड़ और G D H Cole supports functional representation, हो गया, बस इतना हो गया। और इधर थिंकर का नाम, बस यही दो तीन बात है और कुछ इसमें करना नहीं है। क्विज हम ना जैसे एक टॉपिक जैसे कंप्लीट के लिबरलिज्म, तो लिबरलिज्म का क्विज देंगे, और ऑल्सो नेक्स्ट वीक तक आप लोग को हम मॉक टेस्ट प्रोवाइड कर देंगे। जितना भी आपका थीम वाइज मॉक है ना, आप लोग धीरे धीरे उसको लगाते जाइए। आज हम फिर से आपको पेपर भेजने वाले हैं CUET PG का। सर आस्किंग सर बाकी नोट्स तो हम लोग बनाएंगे, हाँ आप लोग बनाइएगा। तो इस तरह से नोट्स बनाइए, ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि आप लोग पूछ रहे थे। मेरा नोट्स आप देखिएगा ना, तो मेरा नोट्स तो कभी-कभी साल डेढ़ साल बाद हम ही को नहीं समझ में आता है, बट वो ठीक है, कोई दिक्कत का बात नहीं। मेरे पास दो नोट्स है। हम जब कभी-कभी हिस्ट्री ये सब पढ़ते हैं ना, तो हिस्ट्री तो मेरा आपका डोमेन है ही नहीं, जैसे हम तो पॉलिटिकल साइंस इतना पढ़ा रहे हैं कॉलेज में आप लोग को, बाकी जगह तो याद हो गया है। हम इकोनॉमिक्स ये सब भी पढ़ते थे जब यूपीएससी के टाइम में, तो हम नोट्स एक फेयर वाला ठीक से बनाते थे और एक हम एकदम, एकदम पॉइंट में लिखते हैं, एक वर्ड हो गया, एक वर्ड से पूरा का पूरा ब्रेन स्टॉर्मिंग हो जाता है, पूरा आइडिया आ जाता है, वो बेहतर है। आंसर राइटिंग में भी अगर आप लोग सेमेस्टर का आंसर राइटिंग का तैयारी भी करते हैं तो इसी तरह से एक प्रॉपर आंसर मॉडल पेपर बना लीजिए, राइट। उसके बाद पांच ऐसे पॉइंट बना लीजिए कि इसमें हमको लिखना क्या क्या है, एक दो तीन चार पांच, राइट। अब पांच ऐसे पॉइंट लिख लिए तो आप पांच पॉइंट को बस याद करके जाइए। अब उसके अंदर क्या लिखना है वो आपको पता रहेगा पहले से, थोड़ा दो चार फैक्ट पढ़ लीजिए और जाके एग्जाम में लिख दीजिए। और हमेशा एग्जाम में हेडिंग सब हेडिंग बना के लिखिए, अच्छा मार्क्स मिलेगा। क्योंकि हम पैराग्राफ में लिख के फंसे हैं एक बार डीयू में, मेरे को कम मार्क्स आया था। मेरा एक टीचर बोले थे जेएनयू के, मतलब she was the professor in Saint Xavier's college, but she told me that you know like you have to write in paragraphs, you will get the good marks. तो मैंने लिखा उसी तरह से डीयू में जाके, अब पहला सेमेस्टर पे कम मार्क्स आ गया। तो भाई हेडिंग सब हेडिंग बना के लिखना गलत नहीं होता है, ठीक होता है, आप लोग लिख सकते हैं उसको। तो इस तरह से नोट्स करिएगा और अगले क्लास में मार्क्सिज्म करेंगे। मार्क्सिज्म लंबा टॉपिक है, लंबा टॉपिक है, और जैसे ही मेरा यूजीसी नेट का क्लास उधर खत्म हो जाता है, आप लोग का हम रोज क्लास कर देंगे, ओके। और मार्च में एग्जाम नहीं होगा, don't worry for that, exam late से ही होगा due to the practical consideration, but आप लोग का सिलेबस हम बहुत जल्दी खत्म करा देंगे, उसके लिए भी टेंशन नहीं लेना है। हाँ, आराम आराम से ही, बट सिलेबस भी पढ़ाते जाएंगे ठीक ठाक से। अब मिलते हैं फिर अगले क्लास में हम लोग। I hope सबको समझ में आ गया आज का टॉपिक। अब आज वाला पढ़ के आने से ही कल का समझ में आएगा, ओके। अब आज जो नया भी ज्वाइन किया होगा उसको समझ में आ गया होगा, क्योंकि this was a new topic, okay. तो मिलते हैं फिर कल, आ, परसों के क्लास में, right, on Friday. Welcome, welcome Ayusha, welcome Mona, Disha, welcome Shivansh, welcome Tinu, सबको वेलकम, वेलकम अंजनी, आप सबको वेलकम। मिलते हैं फिर, ओके, परसों के क्लास में। आई होप आप सबको समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन ओरिएंटेड ज्यादा पढ़िएगा और नोट्स बनाइएगा, ओके, ताकि CUET PG बेहतर जाए। Welcome Salman, welcome everyone, welcome Pandey ji, welcome everyone, okay. So मिलते हैं फिर अगले क्लास में। Bye everyone, so take care of yourself and have a good night ahead.